है चलिए गुल्मानिंग एवर्वन गर्ट मानिंग गुड्मानिंग चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और टुड़ी विया सपोस्ट तू स्टार्ट विद जनरे मिटिंग शिकना आज का मारा टार्गेट क्या रहने वाला एक बार हम लोग फटाफाट देख ल आता हमने यह तीन चैप्टर कवर किया जिसमें था डिपॉजिट चार्जेस एंड डिविडेंट फिर आपको लास्ट संडे मैंने आपको एक हाफ को स्टेस दिया था जिसमें यह पूरे सिलबस का एक रिविजन अच्छे सी किया तो टेस्ट पेपर दिया था आज हमारा ए शिलबस वाला होगा अकर मानलों जो बच्छे CS कर रहे room कव फॉर्षन ऊन्र। बच्च के लिए गाए पढ़ फोर्ट टो के लिए राधी में आता है जो सींस्से अमें ने इंटर वाले बच्चों होंगे कोई तो उनकी लिए इंटनक वख दो भी क suits कोता तो हर एक तयब क अर्थे टॉपिक नेश्ट वाला इए इए चलिए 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 तो ये सो येस गुर्मारिंग एवर्ड ओनलाइन वाले बच्चे मैं सब को देख लेता है चलिए चैतन्य शेंपाई प्रशांत प्रशांत यहीं बेटा है नहीं और आनंद रवी देवांश शद्धी साक्षी गुड मारिंगूर्मारिंग रोहित महसीन तेजस गुड मारिंग बटा सब को सबी लोगों को गूड मानिंग और जो लोग नहीं पर बैटे सेंट वे सुन के लिए पिकुर मारिंग ठीक है आपको गर में हुए ही कि चलिए आज है है पॉपफेक्ट पॉपफेक्ट राइट विल रिवाइज इक बार मैंने क्या के बता है आपको हम लोग बैसे क्या कवर करेंगे आज का सेशन हमारा यह हम लोग केडिगरी कवर करने वाले नोट्स आपको मैंने एक चेर पहले कर दी कहां पर टेलीग्राम गुरूप के अंदर साथ में आपकी वाट्स आप ग्रूप के अंदर नीचे डिस्क्रिप्शन पर वाट्स अब की लिंक हो कि जो लोग को भी नोट्स नहीं मिलोंगे ऑन्नेन वाले बच्चे पड़ापट जाकी निचे में डिस्क्रिप्शन पर आप एक ग्रूप हो जोइन करें आने वाले ती अगाश्वीं हमने किया था और आप हम लोग कर रहे है एक ऑक्तोबर का दिन इसमने हों कर रहे है जनरल मिटीन का पॉन्टेंट और चलिए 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 हुआ रसेट पॉफेक्ट पॉफेक्ट चली बिटा तो स्टार्ट करते हैं टॉपिक एंड क्या क्या होगा कवर आज का समझना अच्छे से हम लोग क्या कवर करेंगे एक बार गौर से थान से सुनना अच्छे से ठीक है ना हमने बहुत पहले बात की थी अब प्रॉस्पेक्टर को लेके ज जांपे हमने 73 से लेके 76 कवर किया फिर हमने कवर किया चार्जएस चाप्टर यहां पर हमने 77 से लेके 87 कवर किया और हमने कवर किया लास्ट वीच में डिविदेंड 123-127 बीच भजी गाता हमारे 23-127 मतलब 105 sections हमने बिना कोई content skip किये detail में cover कि आप समझो मेरे बात को 23 से हमने शुरू किया 105 अभी खतम नहीं हुआ है अभी इसके बाद जो next Sunday आएगा आपका एट वाला वहां पर हम लोग क्या cover करने बाद यह मतलब यह समय लो कि मैंने रिविजन भी इसने मुझकी प्लान किया था कि मैंने पहली बोला था अगर मैं मैराथन लूँगा तो आठ नो घंडे का अब यह मानलो दो सेशन आप यह दस घंडे को चुके आज हमारे फिर पाच घंडे हो जाएंगे तीन सेशन हमारे औ आठ तरीक का पंदरा तरीक का उंदिस तरीक का मतलब यह मानलों फाई आर्ट इंटू सिक्स सेशन थर्टी प्लस आर्क आप क्या बन जाएगा रिविजन लेक्ट्टर आप समझे तो रिविजन लेक्ट्टर इस ओल्मोस्ट लेवल मैराथन से एक लेवल ज्यादा और इसी पूरा होने वाला है तो आप समय लोग पूरी बात यहां पर आपको कवर हो चुकी रहेंगी ठीक ना इस सो इस तरह सब्सक्राइब करेंगे तो आप यह देख सकते जो मैंने बैग्राउंड दिया पुरा यह हमने कवर किया तो इस तरह से मारा लेवल चल रही है यह च हुआ है चाप्टर नंबर हमारा क्या है जा टिक आट अटीका लाइस फर चाप्टरो 16 благ बैद से पढ़ाता हूं मेरा लेवल बर प्लस सात में HCम क्या होता है तो मौडुल भबात बात की नोर्मी required नहीं कर था कि मोडुल का problem क्या है की मौडुल में कई बार जैसे उन्होंने पहले बोर्ड मिट्म बड़ा दिया फिर बाक जर्ट मेडीं मिटिंक्ट सेक्चन वाइस ड़ो जरो गुद्र सावाइस 1 एक ठीनि धे और मिट्टिंग गरं सेक्चन वाइस द्रोन है का 지금 होने वाला वो भी ओगा जो उसके लिए भी अम लोग करेंगे पहले वाला लेक्चर कहां से मिलेका और भाई सब को यह प्रॉलम क्यों है यहीं मिलेगा यहीं पर हुआ है लास्स संडे को तोरस करना बढ़ेगा है आप किसी लड़की ऊुधना है तो चैसे बढू अच्छ धो नाहीं जो एक तरफिना कीवड डाल टाल ले डिपाउजिट है ना आस्मार यहीं से मिल जाएंगे ढ़ी जी है चलो चलो तो वापस साथ एस सेक्षन में हमारे चैप्टर का नाम है चैप्टर नूबर एट एक बार में रिवाइट करा दूँ चैप्टर हमारे साथ कौन से कौन से होते हैं सबसे पहला चाप्टर कौन सा होता है we बूंपर प्रिमर्मरी एंग सेक्षिन नमब बन फॉर बेसिक्स गो चार बाते टाइटल एक्षेंट कमेंस्मेंट अप्लिकिए बीडिए इसे अच्छिन टू क्या होता है डेफिनेशन तर्फ निसे आपको एगा सेक्षिन टू क्लास 20 इसे menownieंटी-कमपनी 25 olarak 090 डिवेडन चैना क्लास 55 मेंबर्सिप मेमोरेंडम डिकोल तो सरी एक्षिन सार दिएगा इक पहुड़ मर्टी ट्र nessa 20 Hai यह च्șप्टर नमबर 2 incorporation पीडाप ये वगया विए लिखा हुआ है ये च्फटर नमबर 3 ये च्प्न भफोर ये च्प्न जे मबबोगे ऍच्फ पड़तर नंबर शूरु कर रहे है जब आपको अबस्यानि होना तो शीक्रपत deceive सब्सक्राइब यह बहुत बढ़ा है और साथ में आपको जो भी पढ़ाऊंगा वह एस पर रूल रहेगा क्योंकि आपको अगें निदेसु से यह आल नो कि हमारा मेजर एक्ट किस पर बेस्ट है रूल बेस्ट है मतलब सेक्षन में कोई भी प्रोविजन नहीं दिया है उन्होंने क्या बोलाएं हर चीज के लिए आप क्या रेफर करिए रूल्स को आपको सारे याद हो जाएंगे बिना एफर्ट दिये तो विल नौट गोइंट डैट वेरी क्विकली स्टार्ट विट फड़ाफट से आते हैं इं सेशन में जूड़ चुके और अगर आपको सच में क्वालिटी एंड लेवल पसंद आ रही है सब लोग ठीके ना हाफ कोस्ट पेपर कहा मिलेगा कि बिटा सभी कुछ नीचे डिस्क्रिप्शन पे ग्रूप है उसी पर जोइन हो जाई है सब को चपको वहीं आने वाला है ठ रइस्टर हमने पढ़ा तो डिपाउजर का रइस्टर पढ़ा है चार्जिस का रइस्टर बढ़ा हर चीज का कंपनी क्या बनाती इंशॉड रइस्टर मतला आपको अगर एक्जाम में कुछ आए नहीं आए यह धान रख सकते कि यहां कंपनी में कुछ भी ऐसा बन रहा है क्लम्स होंगे और यहां पर नाम होंगे यहीं तरह बच्चे आगा है तो मैं क्या बना सकतो आप लोगों का रइस्टर यह सबका नाम क्या है आपका एड्रेस क्या आपका एक्जाम कपका है और आप कौन सा अटेंट दे रहे हो पहला है दूसरा है सबको सबको लिख लिए बन गया राइस्टर तो राइस्टर का मतलब बहुत सिंबल सा है कि राइस्टर इस बेसिक लिए कॉंटेंट आफ बेसिक प्रोसीजर पार्ट ठीक ना फिर दूसरा आता है रिटर्न के बारे में आपने कई बार देखाओ का कंपनी नौम है कि कोई भी कंपनी जो डिसक्वा पढ़ा गया है उसमें से बार बार दो नाम की जिकर बार बार होता है अगर कंपनी ने आकांट फाइल नहीं किया जो कि यह वाला है अनूवल रिटरन साल में बारा मैने में एप्रिल-टुमार्ट अपनी क्या करती है लेखा जोका करती है उसका ब्रेकप का होता है अनुल यह सब यहां पर आता है फिर हम लुग पुरा कवर करेंगे हैं मेंबस की होती है डोंट से चैरोल बर मेंबर नहीं नहीं होते नॉर्मली दोनों एक ही होते हैं बढ़ डिफरेंस भी वह यहाँ हम लोग कवर कर लेंगे ठीक है ना सो मीटिंग्स पढ़ेंगे और सबसे अक्रिम लोग पढ़ेंगे मीटिंग्स के रिक्विजिट्स मतलब वह एजी हम हो या वह हम कैसे क्या भीजेंगे लोगों को नूटसन कैसे वो लोगे फैरम बनाएंगा मीटिंग यह होता है क्या होता है प्राक्सिक के भारे में वोटिंग कैसे होती है सर च्णिया शौटींbit आपर रिखर सकते हैं एब क्र मिधागों को की सब्लों क्या होएं तो Everything ji सब्सक्राइब क्या होता है 50% तो सही मिनिंग क्या है वो पढ़ेंगे हम लोग है ना 50% का मतलब 75% मतलब ऐसार नहीं होता यह जनरल इंग्रिश में भोलना ठीक है बट प्रैक्टिक यह आपको साबित करूंगा कि 75% यह 50% बोलना बहुत घटिया प्शन है हम भी बोल देते तो क्या पास हुआ और और जित्ते वोट अगेंस्ट में उससे अगर थ्री टाइमस वोट फेवर में तो क्या पास हुआ इसके मिनिंग बहुत अलग है तो यह हम लोग पढ़ेंगे फिर मिटिंग आपने पढ़ा होगा बहुत बार आपको मैंने मेरे मूश से सुना होगा कि जब जब कंपनी क्या करती है सर पास करती क्या फाइल करती है Mgd 14 यह सब कहां से मालूम बढ़ दाए सेक्शन नमर 117 117 बताता कि आपको क्या करना है Mgd 14 भरना होता है 118 very important minutes पूरी meeting क्या बनेगा हिसाब किताब summary minutes आता है था ना तो इसे करके पूरे chapters यहां पर कवर होंगे तो वी विल कवर एवरिटिंग इन दिस पूर सेक्शन तो आज का पूरा पाच घंटा मारा जाएगा इस चार पार्ट बे पहले रिटरंस पड़ेंगे मिटिंग्स पड़ेंगे और रिक्विजिट्स पड़ेंगे ठीक है ना चली बिटा आगे बढ़ता है तो फ सब्सक्राइब वनालेंगे बड़ने से करें लुगना जो है रिटर बालेंगे प्ला इसे हूं मेरे क्लास में और हैं कोई भी मेंबर बन सकता है कहीं कभी मेंबर मेंबर बन गए बट बट कंपी लोग में में मेंबर का मिनिंग दिया गया section number two clause 55 में है ना कि मेंबर कौन है तीन तरीके हैं आपको company में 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 बनने की very simple very straight how to become a member of any company three ways first thing is सबसे पहला क्या बने कंपनी के सबस्क्राइबर बाता खुदी company बनाई है और खुद क्या बन जाए उसके member member कैसे बनों के subscriber बनके तो first best way is to become the subscriber of the company तो मेरा सबस्क्राइबर जिसने company को क्या किया है रइजिस्टर किया है जिसने company को incorporate किया है तो first तरीका होता है company को क्या करना incorporate करके member बनना first तरीका दूसरा होता है sir any person who agrees in writing जिसका best example IPO जैसे LIC का IPO आया जो मैट्र को IPO आया पेटियम का IPO आया जब भी कोई नया IPO आता है यह public offer आता है आप उसके shares क्या कर लो बाइक कर लो और जैसे आप बाइक करते हो आपने agree किया writing में कि अब member बनना चाहते हो second way होता है यह वाला और third way होता है अगर आप company बहुत बढ़ी यह लिश्टर company है तो वहाँ पर नॉर्मरी कौन होता है आपको पता ही होगा एक वर्ड जिसका नाम होता है depository है ना सबको पता है depository के बारे में क्या होता है सुनना अच्छे से आपको पता होगा कि एस पर company law and as per depository एक एक company share किसको शुकरती है पब्लिक को करती तो है लेकिन डारेक्टी नहीं करती है वह किसको करती है depository को depository with the help of depository participants इसको शेर बाठता है पब्लिक को एक्चुली company दे रही है शेर किसको पब्लिक बढ़ बाठ रही है वह बाठती घुमा के तो होता क्या है एक company ने शेर किसको बाठता है पहले बाठती को कौन से शेर फिसिकल शेर तो company की record में depository कौन होता है registered owner मैं शॉट में लिख रहा हूं आप ध्यान रखना registered owner होता है कौन depository कि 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 कॉर्ण में company के बताद company के नजरों में depository is the registered owner बट सही माइने में यह शेर किसके है पब्लिक के तो depository record में हमारा नम क्या होता है beneficial owner beneficial owner तो सही माइने में company का सुनना चाहिए सही माइने में company का owner कौन है depository के हम सही माइने में सही माइने में तो पब्लिक है बट लीगेली देखा जातों पॉन है depository क्योंकि जिसका नाम लिखा है वो ही होगा इसलिए लॉपसर यह दिखने के लिए कौन है मेंबर है बट रियल मेंबर तो हम है तो हम क्या है बियो बेनिफिशियल ओनर इसे यह वर्ड यूस किया गया beneficial owner तो यह तीन तरीके होते हैं समय अच्छे समरी में पापस से ठीना पहला आप company खुद बनाई और क्या बन जाई उसके सब्सक्राइबर बन जाओ पहला वर्ड सब्सक्राइबर और बन जाओं मेंबर दूसरा तरीका होता है सरप कंपनी को राइटिंग में अप्लाई कर दो यसपे अब ट्रांसफर हो सकता है ना मालो प्रशांत को मिशेश्ब बिचने ए मांट टूसेल विशाल ना विशल सभी विश्चाल वांटो सेर अपर पूरा ब्रिक अब देखे रखाए अब को दो वाट इस अब तरीका करने का फिर्स्ट वे होता है दूसरा होता राइटिंग राइटिंग वेचार वेज़े वन टू थी पूर पहला होगे कंपनी के तो आप अप्लिकेशन दूसरा आप कंपनी क अगर यही ओनर की डेथ हो जाती है तो क्या बन जाएगा अगर दिल से बेचोगे तो ट्रांसफर अगर बाइब ऑपरेशन आफ लॉव बेचा जा रहा है तो ट्रांस्विशन अब ऑपरेशन आफ लॉव मतलब किसी क्या किये जाए तो कोई बंदा जिन्दा है लेकिन वो सब्सक्राइब तो उसके शेयर ट्रांसफर तो करने सकता है एक फागल है वह मैंटली रिटार्डड है उसको क्या समझ में आ रहा है बेच रहा है तो वह नहीं बेचेगा कौन बेचेगा कोट या लॉवेकर बेचे तीसरा और चौथा बहुत इंट्रेस्टिंग जिसका ना यह करें लेते हैं और आश्टिंग कि सराप एक बार जाईए एक लेते हैं तो वह मेरे पास आया और मैंने लोकों को पिछ कर दिया क्या बोलके कि मैं एक कंपनी खूल रहा हूं और उसकांपनी में मेरे साथ कौन मेंबर रहा है रतना रहा साब कुछ में बहुत बोला आप रहा है और आए सेड कि मैंने कंपनी बना रहा हूं उसमें मेंबर कॉन रहा हूं उनका काम क्या था अगर मैं सच बोल रहा हूं तो टेंशन नहीं है बढ़ा करना चीए था रोकना चीए थे मुझको तुछार फलतो बाते मत करो कि आप लोग जब शेयर भाई करोगे तो लगतव करें कान आए कि कि मेरे कंपनी के किस के बरोसे पे टाटा साब के वरोसी पे ऐगल जा की फ्रौत हुआ तो आप इसको लाइबल करो कि पहले मुझको की ठाड़ और सबको तो करो गई मुझको तो करोगी ड़लए वो top टैन कंटा सब लाइबल होंकी की बिलकुल कि बूढ़ों और वो क्या बूलता आरे नहीं निए मैं में घी कर रहा था मैं आपको मद्सिक अभी मेंगी पड़े कि अब दो हो गए यौ कि आपने तब मना नहीं किया अब आप लाइबल हो गए अपर स्वत मेंबर ही नहीं है नहीं है लेकिन आप मेंबर माने जाएंगे फ सर बट एस्टापल की केडिगरी में वो मेंबर बन जाएंगे और वो मेंबर है और तीसा तो बताई दिया मैंने आपको एक्विडिस शेर अकर होल करते हैं एस पर विचक्ट डिपाउजट रहे तो यह सारे तरीके होते क्या बनने की किसी कंपनी में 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 बनने कि I hope it is very आपके बस में में क्या होना चाहिए प्रोविजन होना चाहिए किस बात का ऑब्जे क्या करते हैं तो कोई दिक्क्यत नहीं है तो एंसर यसी आएगा बड़ क्या पार्टर बन सकता है लेकिन फॉर्म नहीं बन सकती कभी भी एवर अचा इसमें करता हूं अगर मैं आपको पुछ हूं LLP तो के अंसर आएगा यस क्योंकि LLP फिर से कौन है तो मेरे को किसी पार्टर से दुश्मनी नहीं है आप नौट बिकेमिंग बाइस आइम जस्ट वेकिश्वर कि जो बन रहा है वह कौन होना चाहिए लीगल परसन या तो वह होना चाहिए ने और नौट बन सकती है फिर सेक्शं एकांपणी अब नौर्मी आपको पता इसकांसर में यस भी आए गवर नौब यहाँगा कैसे आएका उसनों क्यों क्यों क्या क्या होते नौरमली चरइटेंकर नग्या क्यान वैसे पैसों की वांदे होते यह पैसे लाते लोगों से साइटी मंगे डोनेशन मांगे ौरए वैसे लेक मोई चुप है तो डेफिनिटी एंसर क्या होगा ना नेक्स आता है फॉरिनर कर सकता है इंवेस्ट सर मेंबर बन सकता बिल्कुल है यहां भी मैं स्टामाक बारूंगा क्यों कि आपको क्या पढ़ना पड़ेगा ग्रूप टू आप जो पढ़ते होंगा उनको मालूम होगा एक प्रोवाइडेड आपको किसी और आक्ने मना नहीं करना चाहिए तो वह आपको देखना है बाकि अगर फेमा नहीं बोलता है तो कंपी लोग के लिए हमको कौंचे ही जीता दाता आदमी वो है काम घतम इतना सिंपल है माइनर बन सकता है क्या अब इस पर भी दो आइंसर से इस पर फेमसा केस था दिवान सिंग वाला केस था है ना मिला फेम सिमेडर वाला उसके इसा िसके अड़रोल्टर बनाने में में दिक्कत क्यों आ रही है क्यों तो मैंनर कीमिल dépend कैब टो कंट्राक्ट्रेक्ट कर ऊंडर मार मानलो मानने रेकॉल मनी पिर सकता हूं नहीं इस था और मैं सब curry कर call में लॉट बोलता है सर मैं में आपके बीटे को तब नहीं बनाओंगा जब मुझे डाउट है कि अगर कल कुछ पैसा मंगवाया और आपके बीटे नहीं दिया तो मैं उस पर केस नहीं तो आपको किस करना भी नहीं सर पैसे चाहिए ना मैं देता हूं देदी फुली पेड़ा मैंनर को है तो कुछ बनाओंगे पाट लीड़ा है तो मैंनर बन सकता और मेंम्बर कभी कभी नहीं ऐसा ठीक हैだから इंसलूमेंट मेंबर находится सकता है किया दो क्वें सकता है किया नो बाधर मैमबर था और बाग भी क्या वा इचोलम तो वह रह सकता है हथा न् devotion ञिस बदिध्रेंस बजCr dłट रह सकता सब्सक्ती तो इंगली से बोलेंगे तो एकन इंप्रलोंано become member can insolvent act as a member or continue as a member to answer yes the whole answer goes opposite can insolvent become member become का मतलब इंग्लिश में बन सकता है नहीं clear no can insolvent continue or remain as a member assume किया जारे था कि वो पहले क्या था member करता बाद में क्या हो कि इंसolvent तो वो member रहे सकता है रहे सकता है इतना clarify धार फिर पाउनर पाउनी पाउनी कोन होता अपर सुना होगा जैसे हम जब बैंक से लोन ले तो बैंक को क्या करते है शेयर करते अक 싸 गिरवी किया तो बैंक क्या बन जाएगाchar फानी मैं क्या Со¬ सब्सक्राइब यूप करते भराबर वहममहेंबन घ्या सर गिरवी करते भराबर हमina लेकिन अगर जिस लोन लिया था प्रपटी तो यह प्लेज कर सकते हैं प्लेज करने को बोलते पाउन करना प्लेजर प्लेजी या पाउनर पाउनी यह वर्ड से और आपको शाहिए पड़ा भी होगा तो टूपा की मताबिए अगर लैंड बीडिंग होती है इम्मेवल प्रपट्टी तो यह वह प्लेज होती है अगर वह परस्तल शेयर सब्सक्राइब ज्वेलरी वगर रहे तो वह कभी भी मॉर्टेज नहीं होता वह क्या होता है प्लेज या पॉन दो मेंसे कुछ एक वर्ड होता है और पॉन करने वाला पाउनर जिसको दिया जा रह नहीं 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 अगर मैंने लोन रिपे नहीं किया तो मेंबर बनेगा और मैंने अगर पूरा लोन चुकता कर देवित इंड्रेस्ट तो मुरे पूरे शेयर आपस मिल जाएंगे और मैं में मेंबर था मैं में मेंबर हूं में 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 रहूंगा सिम्पल एंसर यह आपको इंसॉल्वें से लॉक के मुताभी डिक्लेर होता है कोट या कोई NCLT क्या करते किसी बंदे को इंसॉल्वेंट करार देती है जैसे अगर मैंने परक्रांग प्रशान को बोलता है यार 50 रुपे देना उसने जिप से दो रुपे निकाले बहुता है तो मैं बहुता है कंगाले दो रुपे भी नहीं तेरे पास तो यह हमारी बीच की बास्टा में बात हो गई है बट उशार पाड़े कोई नहीं होता है प्रसान को क्या बोलने वाला की बैंकरफ्ट है वो खुझ भी नहीं मेरे पास पे तो इस सेर्फ प्रोक्लेम्ड बैंकरफ्ट ऐसे को बैंकरफ्ट बोलते वो मजा नहीं आया मालूम पड़़ों पचास लाग रुपे पड़े तो ब बैंकम्झावी में ईफिक्टिछास जूटे नाम पर कोई बंदा शेयर बाइक अना मैंने फर्जी चाह बणाया पांकर बना लिया और मेरे नाम रग दिया नाम लदिया तुशार कुरेशी एज़गा और दुसरा बैंकरबना थे शलीम पहाड़े और उससे अनुम से मैंने और फिलाल तो वह भी जाएंगे कि उनको भी पकड़ आएंगा तो इस आनो भी नहीं आएगा और लास्ट में ट्रेड यून्य इसके एक ट्रैद्ट उनीयन एक इनटीनटेट फंटीसिक्स इसके मुताबिर टेनों को क्या माना किया है सेप्रेट लीगल एंडिन इमाना किया है जो सेप्र लीगल एंडिटी है वो क्या बन सकता है मेंबर तो यह हो गया सिंपल सापका एक समरी कि मेंबर कौन बन सकता है है ना ओनने वाले सब को कंफाम है क्लियर हो रहा है इसी से ठीक है ना फड़ावर से रिप्लाइ करें चैट बख तो यह सा नहीं कि तो यह तो माँको आ गया हाउट विकम मेंबर सबसे प्रदेगा कौन सा होता है सबस्क्राइब यह पूरा पढ़ लिया है ना यहां पर लिखाओ देखो इप्सवेक्ट वर्ड़िप्सवेक्टोव बाई डिफॉल्ट मतलब बाइडिफॉल्ट पहला मेंबर कौन होता मेंशा किसा इसार नाम किसिक इंसान का तो मैं क्या मानूंगा कि वह मेंबर है किसके नाम डिखा हुआ तो इसान से मैं नाम डल दिया मैं नाम को दिखता तो है कि हां मेंबर है बड़ नोगो दीपर वन इविस्टगेट वन उड़ रिस अग्वंड नहीं तो क्या मेरा क्वेश्टम पॉसिंबल साहे रइस्टर मेंबर सको हम एक फुल पूरूफ एविदेंस बाने क्या फुल पूरूफ एविदेंस नहीं हो सकता यह सी तो सकता है प्राम कि कर्णूजव से चंटूजव से को जिए चंटूजव कंटूजव मेंने बोल दिया बाह खत्म इतना फोसस सबूट च्या होता है फिर प्सक्रीटव कंश कोरूजव एदेंस आओ और यह इंदर में में आप लोग आप लोग क्लास में एक कमरा था बंधार दो दिछ से ने शुबर जैसे दरवाजा खोला अंदर आए तो एक बंदे की बाड़ी लटकी बढ़ी है जैसे आप देखेंगे दरवाजा खुलते बाराब क्या लगता आपको कि सुसाइडे की मडर है एक इमेजिंग आपको जल्दी समझ में आएगा एक रूम है आप दरवाजा खुला एक रूम खुलते बराबर देखा तो एक बंदा फैन पे लटका हुआ है कि सुसाइड है यह कुंसा एविदेंस से कंक्लूजिव की प्राइमेशी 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 क्योंकि देखते बराब लटका है मतलब सुसाइड होगा नेक्स्ट मोमेंट पर वेन यू सी दिस यू कम टूनों कि सर नीचे में कोई टेबल नहीं है जो मैंने पहले बिग्जांबल दिया इसका की टेबल अगर होगा तो को बंदा चड़ेगा अपने आपको लस्ती बांदेगा और वो लटकेगा अगर कोई बना सुसाइड करेगा तो यह नॉर्मल तरीका होता है प्रसीजर पाट होता है अगर मैं इसी बंदे की मैं इमोशनल समझू तो उसे क्या किया होगा अगर विजलाइस तो यहीं किया होगा बट सर उसके आसपस अगर एक दस मिटेग राइडियस में एक भी अच्छी तरीके से व्यवस्ति तरीके से क्या है अरेंज़ तो क्या मैं बोल सकता हूं सक्किर यहां पर कुछ तो भी फिश है शायद कोई बंदा आया मारके चला गया और सबूत मिठाने के चक्कर में जनबुच क्या क्या कर दिया सारे टेबल चर वहीं रगा कर दिया और यह सब अच्छा उपर से अगर मालों सीटीव क्यामरा अगर होगा फिर तो भाइसाब वह कैमेरे का फुटेज विल गिवर विच एविडेंस बट आप अंदर आते बारा देखिए कि यह लटका बढ़ाता तो कौन से एविडेंस है बस मैं को सी इस्तना समझाना था कि एक आपको फैक्स इन प्रेस रेलेवेंट फैक्ट्स ऐसे कॉंटेंट्स आपको पढ़ेंगे जब आप पढ़ेंगे जेएजल में एविडेंस एक तो इसलिए लोगों बोलता सर की एक एक जामपल जहां पर कोई बंदा रइस्टर देखते हम लोगों को नसे होता मैंशा प्रा करके तक एक कोई कंपणी का we are on in achemical content ऑंप्पार आपर एकश्वाइर मेंबर्शिप अब बात कर रहें कि मेंबर्शिप जाती कैसे कैसे इसी मैंबर्शिप की मैंभर्शिप इánt इस्टी है झाले मैंत ईयज़ां कि ये बंद mitä इस्काका पर दिया को फेलब data तो उस तरह से membership जैसे मालो खुनाल है अब खुनाल ने शेर मुझे बेचे तो मैं क्या बना कि मैं मैंमबर बना तो मेरा नाम कहा जाएगा पिशले पेचते हाउ टुभी कंब मिंबर इसे बिखेट कुलन ने अपने शेर मुझे बेचे मेरा नाम कहा पूर्व जाएगा इस पेच पहां पर इस पेचके ये नाम पर יה रहा मं तशार पहांडेट मैमबर बना कैसे बना क्रांसफर के थौ बना मेरा तो समंझ में आ गिया कुना ने सारे शेर बेचे तो कुना आच कि पाद मेंबर नहीं रहा तो यह सर उसका भी तो नाम यहां पर आएगा तो ट्रांसफर ट्रांसफर दुनों तरफ आ गया है बैट मेरे एंगल से जब समझेंगे तो मैं में मेंबर बन रहा था उसके अंगल से मेंबर्शिप से सीज हो रहा है पास कतम हो गई है ना अच्छा वाइव तो मेंबर राही निए वेरी गुड़ एकजमपल फिर थिसरह ही ऐसी कोई बंदे केशयरस सोड़ वह गए अगर कोई मेंबर मर गया फिर तो बात इक ह्रतम हो गई पिर वह बंदा अगर क्या isolant लोगिया डिकलेयर तो मेंबर नहीं रहेगा तीक है ना अच्छा इसी के पास कौन से शेर थे वो भी कौन से वाले रिडीमेबल कणवर्टीबल नहीं रिडीमेबल जो रिडीम होते हैं आफटर फाइव यह टैनियर वाटेवर और पीरियेड आ गया वह शेर्स क्या हो गया रिडीमड पास्टेंस रिडीमड लिए तो शेयर ले लिये मेंबर्शिप से ना कि और प्रशांद में क्या किया पड़ने करें जा बढ़ना कि प्रश्पिर्द्टकी यह लें से लिह क्या फॉडव यूस्ट का नाम कि अटा दिया तो यह तब होगा जब कोई बंदा अपना कॉंट्रेक्ट क्या करता है रेसेंड मतलब कॉंट्रेक्ट तूरता है ठीक है ना फिर शेयर सार पर्चेस्ट अंडर ऑडर अफ कोट कोट ने शेयर सेक्शन नमबर आपको याद होगा 38 कंपनी अक का डिश्ज सलीम पहाड़े ऐसे दो नाम पर मैंने शेयर भाई की है जब मालूम बढ़ा कि तो फर्दी नाम है दोनों तो शेयर क्या किये कोट ने अब देखो मैंने तो फुली पेड़ाप थे तो फुली पेड़ाप शेयर फोफिचर तो लगेगा नहीं अच्छा क्या ये शेयर मेरे पास रहेंगे क्या नहीं तो मैं रहूं मेरे पास रहेंगे नहीं कंपनी वापस लेकिने कंपनी को चाहिए तपईसा हो तो फुली पेड़े तो कोट क्या करेकर सेयर को अपने कबजे में लेगा अंडर्श कर्षडी लेगा उसको बेचे का और पैसा का भीज़ेगा आई प गल्डुवा तो दोरों को बैठाएंगे वह फिलाल वह दोका बाद देखते पहले तो जो फर्जी नाम सुझार हो यह हो गया यहां पर फिर एक पर एक कंपनी मेंबर है किसकी कंपनी की चाहीं तो को हो गई और आप जिस कंपनी के मेंबर ते वह मेंबर कंप्री क्या हो पूरे वापस लेते हैं और उसके पूरे पैसे वापस कर देते हैं तो इस तरह से में लोग कम करते हैं चली गया है यह यह वेरी गुड़ कि अब बागी सब्सक्राइब करवा दो नहीं वह थो कंपनों का काम करता हूं कि बैंक्रफ्ट फिर से एक बार एक्स्पेंट कर दो मैंने बताना आपको बैंक्रफ्ट नॉर्मरी कोई कोड यह कोई ऑथेटिसी बताती है इंसॉलवंसी प्रॉपर एक पोजीशन है या सिच्वेशन है जो की कोड क्या करता है किसी बंदे को डिकलेयर करता है आपको पढ़ रहा है बैंकरफ्ट बन रहा है अपने हरकतों से ऐसे नहीं होता है प्रोक्लेम्ट करने के लिए आपको कोट में जाना पड़ता या इंसरे जाना पड़ता है ठीक है ना यस चलो बढ़ता है तो थुरह सब्सक्राइब गया बेसिक सा आमोस्ट फुर्टीफव मिनिट्स हो के राजिस्ट्रा मेंबर्स अच्छां वापस से क्याक्या वाला तीन पेज में में अंपिर कॉन होता है तीन बाते जल्द फटाफरतste है विद्सक्राइबरा संब्सक्राइबर में नांगे वालामें बनों एक हैं यह तरीक बनाicated इbirds can't सकता है कौन को नहीं बन सकता ये बार कर देना अच्छे से पिर से बता दिया और मेंबर शुट जाते कैसे मेंबर कौन बनेगा कैसे बनेगा क्या बनेगा वो सब आपको द्यान अकनाइटी के ना कि अनिता कि यह एक्जाम के लिए नोट सफिशेंट है बैटा मैं कभी भी क्लियर में बात करता हूं इतना नोट से अगर कोई पास होने लग गया फिर तो बात खतम हो गई और विस्ति यह सपोर्ट करेगा मैं क्लियर बोलता हूं आम नोट लाइक अधर परसे की बूल बहुत हो जाएगा जूट मुलनी की बाते नहीं है पेपर बहुत सेलेबस वाल मारा बहुत वास्ट है इतने से 25 पेच के नोट में अगर आप कंपिलों का 25 लाने लग गए तो दो प्रॉलम होगे तो आप लोगों के क्वालिटियर हमारा धंदा बंद हो जाएगा यह ना ऑबिसली अच्छे माख साब पास तो खेर अच्छे माख साब यह पेपर नहीं तो मैं जूटनी बोलूंगा यह नोट्स आर वेरी वेरी सपोर्टिव ड़नुट अबी यहां पर कई लोगों को अभी मैं देख रहा है कुछ लोगों के चैट कि कि यह टापिक कहा है तो बंदे को यह स आपको यह नहीं पता है कि नहीं है तो फिर आप ही नहीं कि बहुत बड़ी और वह भी October 1st को पूछो गया दो मेने बाद एक्जाम के जिसमें दो मेने बाद है तो बहुत बड़ा स्थिती फिर आपको लगता से 25 पेज़ें पास हो जाएंगे तो मैं क्लियर बोलता हूं नहीं बढ़ा आपने वह तीचे के नोट साथ रफर करिये और फिर यह सपोर्टिंग डॉक्मेंट बनता है ठीक है ना चलो तो मेंबर्शिप आते फड़ावट से तो मेंबर कौन होता ही समझा दिया आप मेंबर जो भी बने का उसका नम कहा जाएगा प्रेश्टर मेंबस में तो क्या एक रइस्टर जो फॉर्मेट होगा जिसका नाम होगा एम जी टी वन उसमें क्या बनाएंगी रइस्टर मेंबस फॉर एवरी इक्विरी शेयर आज प्रिफरेंश शॉट शॉट में लिखा है मैंने आपके लिए उप दहन दकना उपो मेंबर भली कहा रहता हो इंडिय इंडिया में हो इंडिया वार अगर हो अपकी कंपरी का मेंबर यह उसका नाम काहा एगा मेंबर शिप के रइस्टर में यह आपको धानक्तों चलना है आगे दूसरा रइस्ट्र डिबिंज रोल्डर यह फॉर्ममर बनेगा किसमें mgt 2 में और तीसरा अधर सिक्रीटी ओल्डर अधर मतलब कुन सा हो सकता है नहीं केस अब इसी सबस्किभाइब अधर है अधर सिक्रीटी ओल्डर एक्वीटी ऊपर चला है कि का गया इक्विटी चला गया प्रिफेंश चला गया डिबेंज ओल्डर वे आ गया और कोई एक्जामपल है यहां पर अभी अभी कह रहा है स्ट डिपॉसिट इस सेक्यूरिटी होल्डर भू सकते एक्विटी शेरोल्डर तो वह पने पड़ लिया स्वेट इक्विटी श हो गया और अधर शेरोल्डर बर्सका कोई फॉर्मेट नहीं क्यों नहीं कि हर कंपनी पे वो लोग होंगी कि नहीं के पता नहीं है इस तो नाम दिया नहीं है तो एम जीटी वन रिजिट्टर ऑफ इक्विडिश बताब शेरोल्डर इंट वेरी प्रिशाइज एक्विटी तो प्रिफरेंट कैसा भी हो एम जीटी वन एम जीटी टू डिबेंचर बनाओ गए ठीक है ना एंजीटी वन एम जीटू बोलते बराबर इसका फॉर्मेर का दिया जाएगा प्रापर रूल्स वे दिया गया एम जीटी वन कैसे होता है उस पर कितने कॉलम भरने परता है व हम बनाते है एकुश पे एक घ्लम होता है एक पेच पेकम में पासटां विम्बर है फाइव शिक्ष्टी में में घुराने होगा या तो मैं फूरे पेच क्या करूंगा पल्टाउंगा तो मानम पड़ेगा आच्छा आधर्ष का ऐसा तो नीए एक कंपनी में की मॉझे अच और चीब बताओ कंपनी में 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 इंबर का अम इसने का नाम Seya उसाज में डबल निथा फैर दुबल और पहले आ गया तक प्रों पहले यह बता है किसे जो बंदा पहले मेंबर बना अरे मतलब तुशार पहाड़ राज आवटे ने कंपनी बनाई हम चलेगे पीछे तुशार टी से आता राज आवटे आर से आता है और अधर्ष पहले आ गया ऐसे तो भी होता है सर कंपनी में पहले नम किसका आएगा सब्सक्राइबर जो कंपनी बनाया थे तो यहां पर काम होता है क्रोनलोर्जिकल ओडर तो ऐसे में आधर्ष कम मेंबन बना तो कैसे मालूं पड़ेगा सर हो सकते उसका पेज नमबर 301 पर आ रहा होगा तो एतने बड़े रेजिस्टर में हम क्या बनाएंगे एक और इंडेक् पर आप रहेंगे अब वह बनेगा क्रोनलोर्जिकल अधर्ष ओकि पेज नमबर 361 तो इंडेक्स में क्या देखिए उसका नाम सामने में उसका पेज नमबर और फिरम कहां पर आएंगे में रिजिस्टर में आएंगे और वहां पर क्या देखिए उसका पूरा डिटा इसलि तो उसके जरूरी क्या पढ़ना पढ़ेगा इंडेक्स तो यह धान आपको रखना है 50 के उपर होंगे तो इंडेक्स बनाना अनिवार रहे हैं ठीक है नेक्स्ट नेक्स्ट रेजिस्टर और इंडेक्स दोनों मेंटेन का होंगे डिपॉजिटरी फॉर्म में अगर कंपनी क कांसे बिलांग करते हैं इंडिया से बाहर से एक रेजिटर वहां भी बनाओके उस कंट्री में इसका नाम क्या दिया जाएगा वहां भी क्लिए लिखा हुआ है इस अपार्ट तो हमेशा धाना में डिश्टर कौन सा होगा 88 सब्सेक्शन 1 विल आलवेज बी मेन रेजिस्टर और 88 4 विल अलवेज यह सेकेंडरी हां पार्ट या फिस सेकेंडरी क्या बोला मैंने 88 1 88 1 मतलब उपर वाला 88 सब्सेक्शन 1 यह वाला एमग्ट 1 वाला रिज़िस्टर यहमेंच्य क्या रहेगा मेन रिज़िस्टर 88 4 वा हमेच्श क्या रहेगा पार्ट या फेस सकेंडरी सब्सिक्वेंट्ली जो भी वह बोलना बोलो पतीक न इसपे क्या लिखे रहेंगा और विस्ति नाम हरगर वागर सब्सक्राइब किसके से पहले इसके बारे में आप फॉर्म कौन से बनाएंगे सिक्वेंस बहुत इसी है एंटी वन राइस्टर मेंबर्स मतलब इन शॉर्ट रेश्टर ऑफ शेरोल्डर ऐसा राइस एंटी टू डिबेंचर रोल्डर एंटी फॉरें राइस्टर याद हो कि अच्छे से बहुत इस सब्सक्राइब कर सकते हूं है इंडिया में लेकिं इंडिया में भी कहां सब्सक्राइब कर सकते हो बताना पड़ेगा आपको क्या सर आप सिद्धी से उठाकर दुबई शिफ कर सकते हो बिलकुल सर करो ना सर बताते जाओ फॉर्म बढ़ देना फिर से एक बारी इन इवेंट आफ चेंज पता देना अच्छा विए पहले बता दिया आपको फॉरें रिजिस्टर कि शौन में फॉरें प्र फॉरें प्रीडिस्टर इस एक वल तो प्र मतलब प्रिंसिपल रिजिस्टर तो एंग्तिंशन में वें लिखा है वह सब नाम आप मिलिए होंगे मिदी जिसके नाम एम नाम एमड़न में होंगे इसके नाम कॉंग तो बड़ा कौन हो गया एम.-ड़न बच्चा कौन हो गया बेभी रइस्टर कौन तो वोक्या ट्रेगा इंश्पेक्षिन वगए इंश्पेक्षटर कभी आपको entry करनी है ठीक है यह अपको धनक नहीं entry in foreign register entry in foreign register क्या होगा पहले अब आपा समझो शेरोडर कहां पर है दूभई में तो दूभई में दूभई में तो आए गया आएगा साथ में आएगा सारी इंट्रिया को होंगी आफ्टर दूप्रोसेस दन बाइ बोड़ाव डिरेक्टर्स बोर्ड मीटिंग में डिसकुर्शन होने के बाए चला सबसे इंपॉर्टन पॉइंट डेटा कहां पर ट्रंस्फर किया जाएगा इ इंडिया में 15 देश्ट पूरा पढ़ेंगे ट्रांस्मीट तू आरो मतलब रिष्टर ऑफिस इन इंडिया कॉपी ओफ एवरी इंट्री इंट्र फ़न रेइस्टर जो भी रेइस्टर कहां भी किया गया है फॉरें रेइस्टर में एंट्री की गई है वो सारी बात यहां प खतम कर दी है यहां फिर पूरा पढ़ लो सारी इंट्री यहां पर आप क्या करोगे जब ट्रांस्फर वापस समझो अच्छे से ये बनाने का मोट क्या है सिर्फ कि इस ए्मजटी mle aplata डि längre कधन रहा है इंडिया में एंपर रहा है इंडिया में में ळृक्ता दूब आ जा सकता तो आप फेले क्या बना वहां पे कंट्री में एक duas वहाँ पर देटा फीड करो और वो डिटा काहां पर पास करो वन में तो वन में पास करने का जरीया है जरीए है यह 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 प्रोसेस जर्नी ऑफ ट्रांसफरिंग टू दा में रिइस्टर यह पूरी ब्यूटिफुल कंसेप्ट है आपको धार रखते हुए चलना और जो भी मै सबसे पहले 881 क्या बात करता है कि राइस्टर ओफ मेंबर्स ठीक ना कहां मिंटिन किया जा गई है राइस्टर ओफिस में फॉर्म का नाम रहेगा यहां पर क्या क्या लिखेंगे आप सारी कि सारे एक्विडिश शेरोल्डर प्लस प्रिफेंश रोल्डर के नाम शेरोल्ड नहीं है कि इसका कोई रूल भी नहीं है तो इसकी सावं से अच्छा एक और चीज मैंबता देता आपको बहुत अंसर कोई भी मुझे देपाएगा सर्थे कोई जैन स MV यहां पिर दिया क्यों नहीं नहीं है अब इसाम ले लो इसओप अगर आपने याद को रहो इसाप पड़ाओगा जब सेक्शन नमबर 62 सब्सेक्शन 3 वग्रे में इसओप कभी अपना क्या बनता है राइस्टर बनता है तो उस-उस ट्रपिक में बता है उन्होंने की क्या बनाना आपको राइस्टर बनाया है आप specific specific ज्यादा दूर मत जाओ deposit आपने नाम लिया तो deposit का राइस्टर बनता है इसलिए यहां पर इसका नाम नहीं है आप समझे रहो हर एक के स्पेसिफिक रेजिस्टर के नाम स्पेसिफिक चैप्टर में आपको दिये गए हर एक के इसलिए वह बैटतर तरीका आपको धानक नहीं ठीक है तो 81 यह सेक्ष्ण नमा 94 पार्ट वे से तो बड़ क्या है सेक्ष्ण एक बार अपना आगी चलते भी यह आई शो यूफ्वाम डैट अल्सों यहां से आजाओ और क्या प्लेस है यह बिप्स यह बहुत विए प्लेस किया रह क्षुठी के थ्युड यह डियूह सब्सक्राइं ना एक सिंपल सा प्लेस गूंइ ट्यूपर जुप अफ्किक इस्टर आफ्र घिस्टर सॉत मेंबंगक्र प्लेस है ना ना पिदो 7 days 7 days of the transfer जो भी कुछ है करोगे दूसरा question है क्या आप कहीं और रख सकते हो गया येस क्या अधर प्लेस अधर प्लेस रख सकते हो कहीं और पर येस सर पर क्या रूल से उसके पहला तो उस city में 110 लोग क्या होने चाहिए रिसाइड हैंनो प्रेस क्यों जरिए इंडिया की इंडिया कि ना एक इसके चिण करते हैं अदिए कषी आप में है एक कंपनी जो भी हो उसमें कम टोटल कंपनी में किते मेंबर्स है तो सुनना चैसे सफ ब्रकार सी के कमपनी में स्व Hope एक कोंपनीying में का रहिष्टर ऑफिस कहा है राइपूर है यह ना कम्पनी के 17 लोग रहते हैं नाकपूर में यह ना 12 लोग रहते हैं दिल्ली में 24 लोग रहते हैं दुबई में साथ लोग रहते हैं राइपूर में कितने हों के भई 29 और 4, 33, 53 और 60 70 होगे ना 70 होगे 70 के 60 होगे 60 होगे और 40 लोग रहते हैं लेट से जाता दिमाग लगाते ही पूने में ठीक है चलो अभी फिलाल कंपनी के सब्सक्राइब यहां किया राखे हुए हैं फुने में तो क्या फुने में रख सकते हैं 40 मिंबर से क्या मुझे बताई हैं फटा-फटा शोटा पटा यह पूने में रख सकते हैं यह सब पूने से मुझे shift करने की इच्छा हो रही है नागपूर में can we shift the register members to नहीं क्या रखनी है 110 वहां पे लोग रहने चाहिए पहला कि अप्रूड भाए ऐसार होना चाहिए और जो प्रेस काउनी चाहिए आप इंडिया में तीन कीवर्ड साको धानक नहीं पहला कीवर्ड वन टेंट मेंबर रहने चाहिए तो सब्सक्राइब कितना होता है टैन तो 17 घृत लेट नाज़ाए तो नाचपुर में 17 में तो कि आगलने बलाई यह एसार पास करेए एंद इन शूअधाले दिली पासिवलिये बारत दिली में इस पॉसिब लेशाए नहीं है staan ऑब 7 रहते राए पूर में बहुत का हम दाष्म यह प्विका मैं तो बंए अर्ग सकत क्यों और अजिए यह क्यों कर रायपूर हमारे रिष्ट्र ऑपर राइश्ट थे थे थी थी ठ्यूल थो थे तो इस वह उद्धान से रखना है रहपूर मारा रइस्टर आप रखना कोई दिक्कत की बात नहीं है ठीक है चलो इस अंगल से पुदान अब चलना है ठीक है ना चलो पुने में तो होई सकता था था थीक है ना अब रुदाल करें सब्सक्राइब काम पिलों में सब में अविलेबल है तो कैसे प्रॉलम सो 304 चलो भई यह हो गया मारा टौपिक सब्सक्राइब पहां तो यह अगया यह हो गया कहीं रख सकते हैं या सर बसक्या शर्त है आपको धानक ना है कि वन टेंथ इंडिया का प्लेस अगर दोनों के तो जनरल बीटिंग वैसर यह तीनों बात आपको धनक नहीं फिर फॉर्मेट एंग रहेगा बेसिक बेसिक क्या क्या बात लिखोगे आप उनका नाम पूरा नाम नाम एड्रेस राइस्टर आप इस अब बाते हैं लिखेंगे उनका नाम कोई गैरेंटी लिए क्या कोई और इंट्रेस्ट है कि नहीं वह सब चीज़ा बतानी है जैसे एक्जाम्पल मेरे एक्जाम्पल याद करो मेरे मेरे बेटी के नाम पी लिया था तो क्या एक एक्स्ट्रा कॉलम होगा की शेयर लिया है कौन तुशार पाड तो मैं सभ्सक्राएकन बन जाओंगा और मेरी बेटी की बन जाएंगीdar सेक्षिन मंबर 89 कोई पड़ाऊगा आप significant beneficial owner तो मैं बनूंगा रेजिस्टर और और मेरी बेटी बनेगी beneficial owner तो इसका रेजिस्टर में भी अगला कॉलम आएगा बता अगर आप लोग खुद बाइख करते तो आपका नाम आप यह नाम आएगा बट मेरे केस में मेरे भी नाम आएगा मेरे बेटी का भी नाम आएगा क्योंकि मेरी बेटी कौन है beneficial owner एक तो माइनर है तो उसके लिए मैंने share भाई किये तो दो नाम आएंगे फैरा ऐसे जब भी को कब को धहां रखना है ठीक है ना फिर क्लोजिंगे रच्ट्र मेंब्स आप रिशामेंबस तो थी आपना लिया हाओ टो प्लोजर मेंबस वार इस छो जिंग क्या होती यह बहूत इज एंसर से कि अग्म कंपनी कुछ ठीक्रेशन जैसे की डिवरेंट बाट रही है यह नावा बट रही र्यास कर रही है बोना राइड शेर बाट रही है जब भी यह सब कुछ का क्या होता है अनॉंस्मेंट होता है तो पता करना होता है कि सर्विच फॉर संट बी अलीजिबल दूगेट के लिएृट को मिलना चाहिए बाइब कि सको ओपर ला चाहिए इसको में रोना दो नच फ्रीदोक तो मुझे मौद्व ना चाहिए अब मुझे बताओ अगर मैं क्या एक एगैम थरौ अरा हूं और मांनों एगेम की डेट है थर्पी सेप्टेμबर की और मेंबर lo तो कब बने जा रहे है कोई बंदा 29 September को भी मेंबर बनाए दू यूए एक्सपेक्ट मी तो गिव डिविएन और अल टू तो यह मेरे पास का रिटा आया ही नहीं है तो लौ क्या बोलता है कंपरी क्या करती है हे एक निनों पहले क्या करती है अपने बुक्स को इसको बूते हो बाशान में जायेगा रिकॉर्टड़ और बीस से तीस क्या बन जाएगा बुक गोज़र पीरिएड लिसन तुमी वेरी केरफुली है ना तीस सेप्टम्ब को एगम है कंपनी इस दिन एगम क्या बातने वाली डिविडेंट सब्सक्राइब बातना अब डिविडेंट किसको मिलना चाहिए जिस बंदे का नाम एक पीरिड के अंदर मेरे पास आ जाए तो फिर मैं उसक वर सेंप्टम्बर वृपर लेखत रिकर爍ड हेर behavioral आन्म भीसित इस क्या बन जाएगा विक और हरे वे आनकि कि इस दस दिनों में धुक्स क्या है बतना यहां पे कोई नई अंट्री नहीं ढहीं होगी our यह स्टोर्स भार करना करो बस तीन बात थान रखना जितनी बार करना करो तीन बात दान रखना पहला एक बार में बुख्स किते बात लिए क्लोसँ ओंगी कॉल लोगों को साथ दीन पहले बता देनंगे कि बूख क्या होने वाली है उन्हकне होने वाली है यह जब आप करोगे तो आपको क्लारिटी आएगी और अकॉर्डिंग ली मेंबर को क्या मिलेगा नोटिफिकेशन एक प्रॉपर इंफरमेशन समझा क्या बोला मैंने तो तीन डेट से साथ दिन टीस दिन फटालीस दिन वापसमझा तक्री में फिर से एक और यनवाले सबको ख्लियर हैं तीन पॉइंट्स है हमारे पीक्र दिख प्लोजर रिकॉट देट एंड बुक्लोजर वट रिकॉट अधा इसा डेट वह जोलते हैं जिस दिन पुप क्या होंगी ऐसा डेट जिसको ज जो भी कुछ है और मैं बुक्स पर एंट्री नहीं करता जैसे आधर श्माल मेरी कंपनी मेंबर बन रहा है और उन्तिस तरीक को आके खड़ा हो जाए का सर मैं में मेंबर बनाओ नया-nया मुझे भी गिफ्ट मुझे भी एड़ने जिस दो मैं कैसे दूतर को भई मुझे नहीं मलूम तेरे बारे में कुछ भी ना बैंक अकॉन पता है ना शेयर ओल्डिंग कुछ नहीं पता है तो लॉप अच्छा साथ दिम पहले बताओ के दूस्तर हाओ टो टेल पीपल बिफोर सेवन डिस अच्छा कंपनी में 10-15 मेंबर तो बात अलग है पर कंपनी में 10-15 मेंबर स है तो कैसे बताओ तरीका एक ही है पेपर में डालने का दो पेपर में डालेंगे पहला और एक इंग्लिश भी पर इसके क्या होना चाहिए बहुत जादा वाइड सर्कुलेशन कहां पर कि कहां पर उस डिस्ट्रिक में जहां पर कंपनी का रिजिस्ट्र आफ इस सिच्वेट में तो आपने मिश्टिक करिए यह नाकपूर में चलता है नाकपूर में चलता है लोकमत बढ़ जहां तक मुझे पता है पूने में नहीं पढ़ते यह आपका मोटो क्या है कि लोगों को मालूम यह अगर ऐसा कुछ किया तो प्रॉलम आ जाएगी पेनालिटी वाली नान कं क्योंकि गलती आप कर रहे हो आप लोगों को इनफर्म नहीं जाते हो यह मतलब हुआ पेपर इंग्रिश्वाल आप पता किया आपने दिल्ली में चलता है मानलो टाइम्स अफ पून चलता है मानलो लोगमत टांस या पर मता मारा टांस ताम अपने कहां पे चाप दे टाइम तो देर बाद सेक्षिन नंबर 91 इसका नाम है क्लोजिंग ओफ रिजिस्टर बुक्स क्या होते है को समय के लिए क्लोज सबको सब्सक्राइब क्या है कंडो 92-92 का नाम क्या है एन्युवल रिटन वेरीजी वर इन रिटन स्कम्पनी साल में क्या बनाती है पूरा एक एन्युव रिटन साल में बारा मैने होता है एप्रिल टू मार्च इसा पूरा क्या बनाती हिसाब करता है इसको बोलते हैं हम लोग एन्युवल रिटन मैं आपको हच्छे समझाता हूं अच्छे से इसका दूसरा स्टॉपिक होता है सेक्ष्चन नवर 137 वह होता है 137 शोरी 129 मैं बात इसलेंडिय alternates इसे बता है और इसुक् efforts पैसों में भी नहीं होती है इसका इंपक्ट बहुत होता है जैसे दोजार बीस दोजार उन्नेस कंपेट हमेशा कंपेट किसे करते हैं प्रीवीश से को करेंट यह से प्रीवीश से में से इतना होगा एक्जांपल असी करोड इस साथ करोड लोग क्या देखेंगे दूर से अरे कंपनी खराब हो गई सच में खराब है कंपनी कैसे मनूं पड़ेगा आप बताओ कि रिटन में इस साल कोवीड था कोवीड भी क्या हुआ हमारे सेल्स कम हो गया विकाओ दिस कंपनी खराब नहीं है यह मुंसे बोलना पड़ता है लिखना पड़ता है और कुछ बात या बैलेंस शीट में नहीं लि ऍर्टेन आप याप का प्ता थे कंपणी के बारा है में देखो बहुत सरी बात है ना कंपनी रCresis का है प्रिंसरे बिसनेस क्या है कंपनी कहां पे अदि होल्ड करती जा सब सलिक में को सुननब आपने वो है कि किने ममंप्ल्य meters Под the पूरे कंपनी के शरूदिंगा क्या देना आपको ब्रेकप पैटन जैसे समवन आसमी से कितने टाइप की बच्चे बैठें आप तो मैं बोल सकता हूं न कुछ बच्चे है जो पहली बार एक्सम दे रहें कुछ बच्चे रिपीटर है कुछ बच्चे ओल वाले हैं कुछ बच कि our original बने कुछ लोग हसाप में पहले है तो कुछ भी एधर वाले बने कुछ लोग क्यों की में बने कुछ लोग बैंक वाले की तरह से बने अशब पूरा ब्रेक अपटे लोनते है यह पूरा देना पढ़ता है फिर मेंबर से जाहरोल सबका पूरा का पूरा हिसाब क्यों देना पड़ते हैं बताने में अगर कंपनी में टोडल छे डारेटर्स है चार ने रिजाइन किया है कुछ तो जोलमाल चल रहा है कुछ तो पक्का है इसे बताओ लोगों को जानना का अधिकार है देया राइट्स पिकाओ देया इन्वेस्टेड मनिंद कंपनी वो ओनर खुका कमीटी पारे में औरी कमीटी हएं ना सी council committee यह सब कमीटिया ऑसाइब ताओ निवेरीटेशन डूईरेशन व도 पारे में रिए ये यस्चो के कितना पे की आपने वह कुरा ब्रेक अधिерм है वो पूरा बताओं गे यह कंपनालिटी आई था कोई लाई सा कोई नहीं है ती वेरी गुड आई जी तो कितिनी आई थी पूरा ब्रिक अप है ना फिर सबसे बड़ी बात कंप्लाइंस को एक PCS होगा जो मैं बताऊं को आपको दिखा के कंपनी को पिछले साल गौर्मेंट क्या दिया कॉंट्रेक्ट दिया पास्को क्रोड का आपको तिया है है कि आणा चैडित बिसनस के रिटर न में आए इंपोर्टेंट चेंज यजे पास्सड़ कान््रेक्ट मिला है यह अच्य बात है लाटจะ ऐइं हम से क्या क्या कर लिया यही बताँ पिर एक कौन्प्रों को क्या मैं सब्सक्राइब कर लिया तो ऑफी क्यों क्याद और एक consultation क्यों किया magnitude तो धुल्ए लपार करती अधिक पनी यह दिखना चाहिए लोगों को हर चीज मालूम होनी चाहिए अन्यूवल रिटन अन्यूवल रिटन अन्यूवल साल में एक बार एप्रिल तू मार्च का रिटन समझते ओ रिटन इसी फइल रिटन आफ इंकम टेक्स डिशा रिटन आफ इसका पूरा हिसाब किताब… semana में कंपनी के बारह महिने में क्या क्या हुआ हम जैसे आपका बच्छपन में स्कूल में क्या मिल दा आद chegou रिपोट रप्रोग्रेस कार्ड कुछ मिला दो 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 तिन दीधर पूरा पर बच्चे के परफॉरमेंस कहा जाती है ऐनुल रिपोर्ट में उसके फिर आपके माबाप क्या करते थे आपकी अगले साथी त्यारी सोचते थे कि करना है उसके टूशन लगा नहीं है क्या करना है माक्श भड़ रहे इसके अच्छी बात है तो वैसे जब आपके माबाप सोचते आपके बारे में आप शोचों कि कंपनी में क्या कमपणी छोडड़ की किसी और कंपनी में तो आप कॉल लेंगे अपना उससाब से इसलिए एक मेंबर का अधिकार इसको क्या मिलना चाहिए इसलिए टॉपिक कहां पर सब्सक्राइब करेंगे और मिलने चाहिए पूरा बात हैं तो तुन करेंगे नुदक होता नहीं और बड़े कंपनी चैस और करेंगे टीक है खर इंगे 147 7 MGT 7 MGT 7 है ना 7 और 7a किसे के लिए OPC के लिए OPC 7a क्या सब्सक्राइब करना पड़ागा CS को यह सर अगर कमपनी थोड़ी होगी बड़ी कम्पनी कैसी होती सर अगर कमपनी कौनसी हो लिस्टेड कंपनी हो या फिर कंपनी के कितना capital होना चाहिए not less than 10 करोड या turnover not less than 50 करोड SMX CS क्या देता है MGT-8 7 एक electronic form है समझ अच्छी से बात को हर कंपनी हर कंपनी ROC को कौन सा form भरेगी MGT-7 और अगर कंपनी कौन से नहीं के लिए OPC तो MGT-7 ए ओपीजी या फिर स्मॉल कंपनी तो यह तो कंपनी भरी के आरूजी को बरक कंपनी और बड़ी है बिक कंपनी सब बिक मतलब कैसे उसमें बिक का मतलब लॉक के बच्छे में कैसा है या तो कंपनी कौन सी है लिस्टेड या तो कंपनी कौन सी है अनलिस्टेड पप्री कंपनी पर इसका टर्णोवर कितना है पचास करोड पेड़ कापिटल बाता कंपनी में बहुत ज्यादा होती है तो ऐसे में बाहर का एक सीए जाएगा जिसको बलते हैं लोग वो वे एक शटिवर्ट दिश्का नाम क्या रहे गा मडीटी एड तो एक पीशी है विवे किसको देगा कंपनी को देगा कंपनी साथ भी क्या बनाएंगी मडी टी सेवन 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 में एटाइच करेगी ऑसको बढगी आरगी तो आरोची को कमपनी को फहां बढ़ेगी सेवन वौह अलग है । कि एम दिफ्टीएट आठाच होता होता होगा किया कभी नहीं क्योंने हो सकता है कि स्माल कमपनी मत्नल से टापिटल नूट जारख ऒएन 40 करोड यहां पर सब्सक्राइब कम से कम 50 करोड का और केबिटी कम से 10 करोड का यानि इक बत्ते हो गई कि स्मॉल कंपनी को एमजी टी एट नहीं लगने वाला कितना कॉमन सेंसे एक सब्सक्राइब करेंगे बनाएंगे रिटरन साइन करेंगे दिखाता भी हो आपको दो में दिखाता हूं कि जैसे अगर इस तरह से में उपन करता हूं एक बार जस्ट कपर अमिनिट्स ठीक है तो यह मेरे फोल्डर से जहां पर मैं काम करता हूं कंपनी का तो अगर मैं आप ले जाओ यह फाइलिंग में आपको साल हो साल की फाइलिंग का मैं आप डिटा रखता हूं इस चोई यह दोजाएश के अब मैं बना के दिखाता हूं अब अब अगर मालों कोई कमपनी है को यह सब्सक्राइब करता होऊ यह देखिए फिलेगा किम टीएट मिलेगा है यह देखो दिखर आपको MGT8 ऊपर में MGT8 certificate by competitive practice section कुछ साथ तल रहा है 92 subsection 2 subsection 1 में क्या था MGT7 भरना है और क्या क्या रहा है और नहीं बताए था 1 में बताए कि 7 के साथ साथ पहले 7 आए गा न इस ते 1 में 7 इस अप्सेजन 2 है इस टॉक्स अब्ड MGT8 भी देना पर सकता है और यहां पर पूरा data लाला है मैंने आपर जो भी मैंने किया है सब लिखा है और यहां पर मैं साइन करूंगा इस तरह से यहां पर सारा बात है अभी आप क्या के लिखा है वह मतलब नहीं आपको पंड़ने का पर यह सब्सक्राइब कंपनी काम कितना होगा अभी क्यों क्यों दियो होगा मैंने नामें कंपनी का और दूसर क्या बोला है every company having they have never said a word every public company they have said every company's got कितना capital है more than 10 crore मतला not less than और more than 50 का turnover तो क्या ऐसा हो सकता है कि कंपनी का email टेक का क्या प्रेटा होगा यह दस्यों पर यह तो तर्णों कितना होगा पचास के उपर और आपको चेक करने के बताओं इसका मेरे पाइब बैलेंस इट भी अब एक बार गौर करना अच्छा लगेगा ठीक है ना लेट भी उपन टेट बैलेंस शिट तो आप भी खुद बताओं जी क्यों साइन किया होगा मैने इमल इसमें यह तो क्षेकर रिपोड को गया एक बार थीक है वो छोड़ दो हाजी कंपणी क्या बता दोग बना वाँ कैपिटल बता था कितना कैपिल कंपणी का हो नहीं यह एक पिद्ट इक अब और इस यह क्या है बोरिंग्स यह टिडिक अटे केपिटल जाए 5.97 मतलब पाच करोड उपर में खाव फिगर इनकरोड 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 एनकरोड यह नहीं हुआ यह नहीं हुआ चाहिए दस करोड़ ओके निची जलते हैं कि यह दब सब्सक्राइब नहीं किया ठीक वो छोड़ दो टर्नोबर दोखा वाव दो टर्नोबर लास्ट यहर चब्श करोड़ अब किता तर्नोब के सल कितना हो चुका है 199 करोड़ मतलब 200 करोड़ मतलब 50 करोड़ तर्नोबर हो गया है तो भाई सब क्या लग गया इनको इसलिए को यहां पर आपको 2022 मैंने सब्सक्राइब एंड़ी एट साइन नहीं किया था मतलब में अपको इतना एक्जाम्बल में मेरे पास जैसे इसमें सोलार खुलू तो इसमें मेरे बहुत सारे साल के रिपोर्ट से हैं बहुत सारे साल के लिए देखो इफीगो टूब आईस आपको दो यह कंपनी मिलेंगी बट तैइस में आपको कंपनी नहीं इसका नाम में बताया था आपको एटी पील इमल्टेक वाला थैइस में से क्यों है क्योंकि 23 जीटा क्या हो गया बढ़ गया बसंदो यह तो ऐसे रिपोर्ट बनानी पड़ती है और देखना पड़ता है अपको प्रेंटीकल देखाना चाहता था मैं आ बॉडूल में तो आपको सेक्षिन में चलता नहीं है बॉडूल में पूरेक सेक्षिन दिया गया किसको ट्रांस डिस्क्लोजर संड रिटर्स करके कुरे चैप्टर है तो इसे पूर पार्ट है यह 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 पिजिए नहीं होई तो विदिन सेक्षिन का केश्टरी भी बताओ एक आईडिया हो जाएगा आपको पूछू अभी पूछू अभी आप चलो अभी रिविजिन बैच है तो आई होप सो आपको समझ में आ जाएगा किस्टरी की चलो देखते हैं यह नहीं पढ़िया आपने MGT-7 कब फाइल करना आरुसी को जल्दी पताइए कब फाइल करना है विदिन 60 देज कब से AGM अगर AGM हुई है तो और नहीं हुई तो इफ नोजिम इस हैल्ड इन अनी यहर फिर भी फाइल करना ही है तो नहीं होई है फिर भी फाइल करना है कब विदिन 60 देज फॉम देट ऑन विच AGM शूड हाव बिन हेल्ड और साथ में क्या लगाओ के अटेच्मेंट में AGM क्यूं नहीं उसके रिपोट चलो आपको भी केश्टी चाहिए थी देखते है एक क्वेश्टन बहुत सिंपल सा है कंपनी ने AGM लिती 21 जून 2022 को यह AGM हुई थी 21-22 के फैनेशिल यह को लेकिए सुनना अच्छे से एक्जमबल एक क्वेश्टन है घर पर इसको ड्राफ्ट करना एक कंपनी ले लेना अपना जो भी नाम है नहीं जैसे जोती टेक्स्टाइस लिमिटेड एक्जामल नाम ले लिए अपना अपना नाम ल प्लान नहीं हुई है अब तक AGM प्लान नहीं हुई है बड़ क्या मुझे अनुटर्ण फाइल करना होगा येस आप मुझे बताइए इस साल का अनुटर्ण काबत तक फाइल होगा प्राइ करिए मुझे डेट चाहिए एक फाइनल डेट अगर इस साल एजम नहीं भी हुई है फिर भी आप क्या करेंगे रिटन तो फाइल करेंगे को डोड़ किसी को एक बार फिर से रिपीट कर जाता हूं सामने प्लीज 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 एम्टी सेवन कब बढ़ा जाता है कंपनी शाल फाइल इस विदिन साथ दिन कब कब से जैसी एक्सामपल यहां का mg7 कब बढ़ा गया होगा कि कब बढ़ा गया होगा एजी हम के साट दिन भाजा गया होगा मतलब 21 और पूछेए निहीं आप से उससेंगा कब बढ़ा गया मैं तो पूछ रहा हूं इस सब्सक्राइं कब भरोगे नियुम पूछ रहा हूं 29 नौंबर 2023 दो एंसर आ चुके है बताई फटाफट से आप लोग सुचिए मुझे बताईए इस साल का रिटर्न आम नौट इंट्रेस्टेड इन एग्यम एग्यम मुझे एग्यम से कोई मतलम नहीं है लेना है लो नहीं लेना है मतलो मेरे एक ही मोटो है रिटर्न कब फाइल करोगे 21st जून दोजर्ट इसको रिटर्न फाइल की लांस डेट है आपकी ठीक है अब मेरे क्लियर समझाए आपको मुझे लांस डेट चाहिए आप 21st जून लेंगे वो 22nd जून लेंगा ऐसे करी होता है मुझे वो डेट चाहिए जो डेट की दिन आपको रिटर्न फाइल करना 30 जून लेंबर वेर गुड मौम्मध असरफ रजा 31st जूलाई 29 नूंबर 29 नूंबर 30 नूंबर 21 नूंबर चोटा पंडित 21 नूंबर उर्जा राजपुत 30 नूंबर आने दो आने दो लाइव गेमिंग 21 सेप्टेंबर रिया पतिल 21 नूंबर 30 नूंबर 21 सेप्टेंबर बाकी लोग मुई नी खोल रहे हैं आप कास्त आप से पढ़ने आए आप ही काम करो हम करें एक्जाम भी हम भी देंगी फिर जल्दी पताई है होगी एंसर डन 30 सेप्टेंबर 21 ओक्टोबर 21 ऑगस्ट इकी जितने महिने में दिन हो सकते सब जोड़ दिये 21 ओक्टेंबर दोजार तेइस एंसर इस 21 ओक्टेंबर दोजार तेइस कैसे सर समझे बात कुछे से लास्ट एक एजिम कब होई है 21 जून को इस सल अगर एजिम होती तो कब होती कब होती तो पढ़ना पड़ेंगा तो पढ़ना पड़ेगा और में मान के चलता हो पढ़के आए आप यह तो रिविजन बैच चलिए रेगुलर बैच थोड़ी है रूल होता है विदिन 30 सेप्टेंबर एवरी यर और ग्याप बिट्विन टू मिटिंग शुन नाट फिप मजाल नहीं जो कि सब्सक्राइब के लिया तो यह नॉन कंप्लाइंस है क्या बाइस सेप्टेंबर को एजम नहीं हो सकती तो क्या बात करें तीस को होती है होती होंगी तीस को वह कब होती जो बाकी सब कुछ ठीकता अगर आप गया पकर किता मैने से बढ़ रहा है 15 मैने से तो आप नांन कंप्लाइंस नहीं कर सकते हैं आपके एज देट क्या निकलेगी एककिस सेप्टेमबर आइप होब इस एक्लिया फर्स्ट पॉंट अगर एज यह होती तो कब होती ही 21 सेप्टेमबर या उसके पहले सर मेरी तो 15 सब्चेबर उसका थी आपगे तो ले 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 दूसरा law क्या है within six months from the end of financial year तो वो तो है ना मैं मानता है थर्टी सेप्टेमर रॉंग नहीं है बर वो कब रॉंग नहीं है अगर ये question में हलका सा answer में 21 जुलाई होता तो answer क्या होता 30 नौंबर क्योंकि 21 जुलाई का gap कितना था 15 मैंने का कि सब्सक्राइए ऊगर सथी के मतवार में नहीं तब 15 महने के अंदर यह मांते दो सब लोग 21 जुन से 21 जुन 12 मेने 21 जुलाइए 21 एगस्ट 20 सेप्टेंबर कॉंसे डिटने के लिए एगम की फाइल की डिटने की लिए और फाइल कहां से करना है विदिन 60 देट ऑफ एगम तो 21 सेप्टेंबर को एगम की डेट है जोड़ो 30 दिन हों से 21 October और actually 21 October भी राइट नहीं है, number बेट नहीं है, actually right उनसा answer आएगा, 20 number, क्योंकि 60 days बोला है, अगर 2 months बोला होता, तो 21 August, sorry September, 21 October, 21 November, 2 months बोला होता तो number, October, November, बड़ जब days बोले गए, तो October 31 days का भी मेना आता है, और days के साब से अगर गिनोगे, तो 31 days का October है, तो सही answer क्या होना चाहिए, 20 October, 20 November, सही answer तो 20 November, लेकिन मैं अभी उसके marks खाट नहीं रहा हूँ, लीकिन मेरा concept clear करने पर ता, इस पर debate नहीं करना था कि 20 September क्या दारिक है, logically answer क्या आएगा, 20 September, बास सोच में आ गई, clear सबको, यह है, case study, इसने में चाहता था, पहले हम जहाँ आपको, ऐसे case study अपने आप भी से बताया कि मेरे बहुत सारी भर पड़के बढ़ी है, एक question, जो पढ़ रहे है section उनसा वाला, 92, बास का reference किससे आया है, 96 है, दो section mix होते है, क्याई बार, तीन section भी mix होंगे, बतलब यह कुछा की return है, ऐसा वैसा बहुत कुछ है, तो उस पर अगर मैंने यह बोल जे कि सर, हमने को 3 months के क्या मिला हुआ है, extension, तो वह topic अलग मिक्स हो सकता है, बहुत कुछ मिक्स हो सकता है, ठीक है ना, तो इस is the concept of question, AGM कभ होगी और return कभ फाइल करेंगे, ऐसा question अब यह question अगर आ NGT 8 whatever, now this year for 2022-23, they have not taken any AGM and they are not in a mood also to take any AGM, but the company secretary or the some members requested the company that even you don't want to take AGM, it's okay, but you need to file within within something something, as a CS of Jyoti Limited, they approached you that even if company not want to take AGM, what is the date? before which you need to file the return, advise करिये, question बन गया, यह question अपने घर में ड्राफ्ट किया, आपने बैठके, फिर अंसर ड्राफ्ट करेंगे, answer कैसे लिग होगे आप, वही तीन पररग्राफ्स, जग जाई रहे, सबको पता ही अच्छा से, पहले परग्राफ में, लिगल प्रोविजन, as per section 92, subsection 3, every section आया तो ठीक, नहीं आया तो वही बता चुका हो, मैं आपको कही बारी, as per the relevant section, read with the prescribed rules, and prescribed form, क्योंकि आपको section नहीं आता, तो कौन सा आपको form नबर आता होंगा, मैं जूम कर रहा हूं, अभी आपको याद आ रहा है, इसकी प्रोवाबिलिटी मैं को मालूम नहीं, तो मैं आपको क्यों सा आ रहा है, तो as per the relevant section, read with prescribed rules, and as per prescribed form, the company need to file MGT7, आता है तो ठीक, नहीं आता है, तो file annual return within 60 days from the date of AGM, and if a company has not taken AGM within 60 days from the date of, पुरा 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 लाच एपना है, कोई Jyoti Limited मत लिखो, कोई Ravi Suresh, कुछ मत लिखो, पहले पर प्रगाफ इसका लिखना है, तो पहले प्रगाफ इसका लिखना है, तो लिखना है, पहले प्रगाफ लिखना वो भी नहीं आया, तो as per the relevant provision, AGM should be not more than, the gap should be AGM of, the gap of AGM should not be more than 15 months, and because of which, the AGM, if the company would have taken AGM this year, the AGM would have been held on, कैसे वो लिखना ब्रेक अप में, 21 जून से 15 में से गाप होता है, 21 सेप्टेंबर, and according to that, committee to file within 60 days, विखना है, तो अबने काहा लिख दिया, लिखना है, लिखना है, पर भी नहीं आता, तो फिकेसे होगा, लोगों को दिक्रत किस बात किसा मुझे section नहीं याद नहीं होते है, तो मैंने बता दिया, मत याद करो, बस्तरा आपको concept भी याद नहीं है, तो पर पेपर में क्या करोगे, आप और विखना नहीं फिला लाइफ में, दो ही चीजे हो section की क्या value, तो बताओ section important की provision important, section आता है, पर आपी क्या लिख दिया, no AGM, no return, अगर आप ये लिख रहे हो, तो क्या मतलब section का मेरे को, मिलने तो 0 ही है फिर, इसने section पर मत जाओ, बहुत clear verdict है मेरा, section मत जाओ, आया तो अच्छी बात, नहीं आया तो कोई बात नहीं लेकिन concept जाओ, सार दिंग अंदर आपको रिटन, फाइल करना है, और अकॉर्डिंग लिए आपको धान रखना है, बस सिंपल, दन है और परगफ 3, conclusion, hence, from the above discussion, it is very clear that, the company need to file, MGD 7, within 21st, on or before, better word, on or before, 21st, 20th, 20th, November 23, on or before, any day, उसके पहले कभी भी भी फाइल कर तो चलेगा, ऐसा, दन ह बता दिया मैं आपको, और जो भी मैंने पढ़ा है उसकी penalty आ सकती है, पनाटी छोड़ तो फिला ला ला तीकना उस पर मच जाओ भी आप, तो 90-23 हो गया, 94 मैंने बता चुका था पहले ही आपको, अच्छा 94 में सी वेक्षी बची है क्या, यह तो हो गया था प्लेस, टाइम के लिए, यहां भी तो प्रमेंट लिखा हुआ है, अभी तो मेंबर के रिश्टर है ना, जितने भी रिश्टर कौन से होते हैं, मेंबर को लेके, वह कौन से रहेंगे, पर्मनेंट वाले और जितने मेंबर के डिबेंचर, ओल्डर, डिपॉसिटर, अनुलिटर, कुछ भी, कुछ भी, कुछ भी, वह सब का प्रिश्टा रहेंगा, एटीर, एटीर से आपको धानकना है, सारे रिश्टर, एटीर, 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 सारे रिश्टर, एटीर के, सिवाए किसके, मेंबर, रैइस्ट्र, मेंबर कोई भी मेंबर, इंडिया वाला मेंबर, बाहर वाला मेंबर, इंडिया वाला मेंबर, बाहर वाला मेंबर, अमकी मेंबर हो प्रमोनेंट, अब सब्सक्तल पर पेज़ेद था, हैं मच्ट क्हों हो जाएगा, सब्र finish cry, false उसका देटा यहां पर राइश्टर के एंट्री डिस्कंटिन हो जाएगी फॉर्म को फाड़ के फिकना नहीं एंट्री को इंडिया में और सिंगापूर के रेश्टर के एंट्री बंद कर दोगे राइस्टर फाड़ के फेकना है ऐसा किसी नहीं बोला अब तक कि मैंने भी न एंट्री इंट्री रिजिस्टर को बांद के ऊपर मरक दोर में अलमरी में ऐसा हुआ है कि अ है अगा इंसक्षिन क्या रिउस्टर वह प्र मेंबर सकता है हां तर कौन करेगा ऑभिसिवी कौन कर सकता इंस्पेक्षिन सब्सक्राइब कर सकते हैं कब करेंगे में इसके कुछ रूस है कब करो किया बिजनस आर्ज बेड़ बिजनस आर का मतलब क्या होता है सबको पता होगा अच्छे से बिजनस आर का मतलब वह फिक्ष्ट है 9 a.m. to 6 p.m. बिजनस आर वर्किंगार अलग होता है संडे की दिन वर्किंगार नहीं होना चाहिए बट हमारे तो चल रही है आतो चलता है सब वर्किंगार कुछ भी हो सकते हैं बिजनस आर में संडे नहीं आता क्योंकि विक डेक ऑफ होता है बिजनस आर के बात कर रहा हूं तो बिजनस आ लोग चुड़ा कर देता है वरकिंग आर पकड़ताएं बिजनस डे पकड़ता विसनस टेकुछ नहीं होता विसनस डेनर्व बिजनस और ओते वरकिंग देस गधिन का तसफ़ सवी सब्सक्राइब करette अग गया था पंजी गया था वा उस ने पावभजी खाई थी एंधिर उसके लापवा भी प्रवाज्च्चन प्रवाच्चन सुनाते थे ना स्वामी चीडवाद म मानते है वरकिंग देही मानते है अब धना केंगे चलो यह वो कि आपका inspection ना inspection कौन करेंगा members करेंगे बिना पैसे कि क्या member हो बड़ अगर आप कोई और बंदा आना चाहता है तो उसको क्या देना पड़ेगा fees और फीज में प्रिस्क्राइब प्रिस्क्राइब कितनी बताई गई है एनिवन नुस पिस्क्राइब फीज 10 रुपिज नुट ये देघिए हैं आता हम आप इंस्पिर्चन कर सकते हो वापस सम्झाए देता हूं मेंबर हो तो कित रुपए में है अजो फ्री में मैं अथ्सेडर होतो 50 रुपए में inspection inspection किया दो Pепर के copy नीकाल निया कपी नीकाल में कोई भी बंदा कउई भी बंदा कभी निकलवा सकता है विदाइट पेमेंट भी और अगर उनको चाहिए इस चाहिए इंसक्ड था देखो आप लिखा हुआ है टेक एक्स्ट्रैक्ट एक्स्ट्रैक्ट मतलग फोटो ले लिए आपने स्कैन कर लिए आपने वह फ्री में हो गया आपको कौपी चाहिए है तो आपको किते रुपे लग सकते अगर मना कर दिया तो सिन complement का सकते हैं अगर बंदद कंप पोच्चा है बेजने सार के बाद मना कर सकते हैं अचा मैं 20 तरीक से मुझज भैटेंबर को क्या बोलता है को बुछ सिखाओ मना करेंगे कि निदी जिखाेंगे अब क्यूंकि फोबいく लोगे चल रहा है बुक लोगे दिखाई जाती नहीं है तो इस वाट इस तुब एंडरस्टूड इंडिस टॉपिक टीक ना और लास्ट में रेश्टर क्या बन जाते हैं एविदेंस कौनसे विदेंस बाता है तो आपको पहले भी तो इस तरह से हमने बात कर ली दो सेक्शन म करवाए जो है SBO वाले पर फिलाल हमने क्या क्या पढ़ लिया 88 89 90 91 92 93 94 95 क्या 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 था हमारा ट्रॉबिक 88 एवितिंग अबाउट रेश्टर मेंबर्स है ना 881 मेंबर्स रेजिस्टर 881 के अंदर में मेंबर डेवेंचर सब कुछ 882 इंडेक्स 883 4N 884 बेनिफिचल ओनर वो से पूरा हो गया 89 90 सिग्निफिकेंट बेनिफिचल ओनर ठीक है फिर 91 हमने बात किती तीस दिन पैतालिस दिन साथ दिन क्या था वो बुक क्लोजर 92 93 एन्नुवल रिटर्न निटी थी भी हो गया 94 प्लेस ऑफ कीपिंग बुक्स एंड रिकर्ड प्लेस और साथ साथ में उसके इंस्पेक्शन वो सब बुसब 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 और 95 रिजिस्टर क्या है एक हमारे एविदेंस है प्रफिशी बस यह इस तरह बा निटी सिक्स ना विलकावर 96 200 एंफिर विल टेक ब्रेक ठीक है ना पटावट सिक 15 इसमें में अब लोग कर लेते हैं एजिम के बारे में क्या है एजिम एजिम एन्वल जनरल मीटिंग उसके बहले हम बात करते हैं वाद जनरल मीटिंग आप ने देखो बहुत समय से पढ़ अजेंडा कौन पास करता है बोड मेजर बट बहुत जगों पर किसका प्रूब लगता है शेर ओल्डस का एसार हो या ओरो अचा यह हो कि आपके एस बीसी में सेटिंग आप बिसनस में एक कंसेप्ट जिसमें बुलते हैं अब लोग चेंज आफ राइस्टर आफिस पढ़ा तो अगर शिटी बदल रही और रोसी बदल रहा है मतला अब लेना पड़ता है आप अपरोब लोगर केने का मतलब है कुछ भी कर दुनिया में पहला सक्कावता है बोल मीटिंग तो बोल मीटिंग तो आप लेते ही हो मेजए जगों पे वह अपन बागे पढ़ेंगे अगल कई जगों भी किसका पुरूब लगता है अपने को members का और वहां पर क्या पास करते हो या तो SR या तो OR और SR और OR पास करने की क्या बुलाना पड़ेगा आपको उनकी meeting बुलाने पड़ेगी जिसका नाम क्या रहेगा जेलर मिटिंग अब जटbalance मटिंगए दो केडिकर बता ही है AGM इजिम पर सामय हम को आगया meeting ओवार मेंबर्स क्या कहलाता है जेलरर मिटिंग मीटिंग और कहा कहलाता है quarter मैंटिंग तो तो अलग है मीटिंग एंजनराल मीटिंग आप मिला होती है एक कौन सी एजी म मतलब नाम सी मौन बढ़ता है अनुल जनरल सान में एक बार वो कब अपड़ लेंगे एनूल जनरल मीटिंग और जो एजी म नहीं है फिर भी आपने क्या बुला ही है जनरल मिटिंग वह पक्का कौन सी होगी ईग्म एक्ष्टरॉडिनरी जनर्र मिटिंग तो दो टाइप की मिटिंग्स हो गई एग्म एग्म बागी तीसरा होता है लोग पणते हैं सकते तो बीटिंग होती है आप सबसे धांस नंद अच्छे से टॉपिक सबसे इंटरेस्टिंग है इसको इंपनधन हना एजियम क्या होती है एन्वल जन्रेमिटिंग कब लेते बढ़ा हैं जन्रेमिटिंग एवरी कंपनी किसको छोड़कर ऑबिस्ली ओपीसी क्यों कि एक ही मेंबर है तो नो इड़ाव एगम ओपीसी छोड़कर एवरी कंपरी टू होल्ड एगम कब लेना पड़ता है एवरी एर ठीक है क्या रूल से पढ़ता है एगम plot इसे फिर एक तो किसके लिए और शौत आमेशा ऐनओर बिस्टिंस ऑडिर भी इसनिस का मतलब क्या होतव दो बेजनस होती है धरंटरी तो क्या करते है ऑद्र एब सब्लक्रेशन उन्री बिसनट इस्पेशल डोलीशन ये वीयों रिदलड्विक्यों अह यह दोनों बिजनस के प्रकार है तो क्या मतलब हुआ बहुत हैं सुन रचे से ओर्डिनरी बिजनस लॉने चार माने हैं जो एग्म के लिए फिक्स्ट है नहीं पहला होता है अकाउंट्स अड़ाप करना आपको अकाउंट्स अड़ाप्शन दूसरा होता है डिविडेंड क्य क्या होता है प्रपोस और चार ओलोने क्या माना है ओर्डैनी बिजनस और चार के लिए हमस्द क्या पाश रहेगा लिए और अगर इसको छोड़कर एग्यम में कुछ भी हो रहा है वो क्या कराता है special business बढ़ उसके लिए कुछ भी पास हो सकता है अगर अगर बॉट important है तो क्या पास होगा बढ़ बिजनस special है एक मिनट बिजनस special क्यों है क्योंकि वह AGM का ordinary business नहीं है बट क्या वो सब्सक्राइब बहुत important होगा क्या और समझाता हूं AGM में चार को छोड़के अगर आप एक bank account open करना चाहते हो तो कौन सब्सक्राइब बिजनस होगा I'll repeat my example AGM में इन चार को छोड़के अगर आपको एक bank account open करना है आपके इसाप से कौन सब बिजनस है यह special business है बट bank account open करने के लिए क्या लगता हूं क्या पास करना चाहिए और डिनरी की स्पेशल दोलोशन है बट उसी AGM में आप कर रहे हो बीस परसेंट का कौन सा बिजनस है बट क्या पास करना होगा अब आप समझ रहे हो याने की एक बाद बहुत सम्झे बाप समझो और बिजनस अगर आप कर रहे हो तो पका पका कौन सा अजंडा होगा इसमें कौन सा पास होगा और डिनरी अग्सेंपल वेरी इंपोर्ट यह लोग कोई समझता नहीं कोई पढ़ाता नहीं है डिटेल में जाने को ज़रती नहीं परती क्योंकि सबको लिए लग और अच्छा एसा है का सर थे असलगा एसा नहीं है एस पी मतवा स्पेशल बिजनेस उसमें कुछ भी पास हो सकता है अभी समझा कर दिखाया में आपको एट यह में क्या पास हो रहा है बैंक अगाउंट ओपनिग तो इसमपल बैंक अकॉन पास करना है तो आइटम कौन सा ह special business वाला बट इसना बड़ा इटम इसके लिए क्या लगेगा एसर तो क्या लग जाएगा वर बट उसी एजी में क्या पास हो रहा है बाइबैक उसी जिमें क्या हो रहा है चेंज ऑफ राइस्ट्र आपिस तो क्या लगेगा कौंसा बिजनस हो गया special और कौंसा इसरोशन होगा एसर पर उसी में अगर आप क्या कर रहे हो इंक्रीज इन और थ्राइस क्यापिटल और सेक्शन नंबर 61 और लगेगा बिजनस कौंसा होगा special तो बिजनस और रिजव्विशन दोनों क्या है अलग अलग अइटम से आप अपको कई लोगों को clear वहां अच्छी से कई बार confusion होता है लोगों को किसर और एसार मतलब एस भी मतलब एसार ऐसा नहीं है और मतलब ओ भी ऐसा नहीं है दोनों अलग अलग है जैसे बुलते हैं लोग कंपनी ना में बोलते कि प्राइवेट कंपनी और प्राइवेट सेक्टर कंपनी नहीं तो ठीक है Company दो टाइप के होती है Private और Public Sector भी दो टाइप के होता है Private और Public यह ना Company और Sector सब दोनों इकी है Reliance Industries कौन सी Company है कौन सी Company है Reliance Industries Public Company है बट Private फ़रक हो सकता है भेल भारत है विलिटी से लिटेड कौन सी Company है Public और कौन सेक्टर है अलाग अलाग है और अगरागा मैं बोलू की हिंदुस्तान या Inspire Academy में Inspire Academy में Inspire EduTech Private Limited इसमें 60% किसे शेर ले लिया Government ने Inspire EduTech Private Limited कौन सी Company है बट सेक्टर कौन सा है सब करा दिया में आपके लिए और फिलाल Inspire कौन से Company है Private Company चार कॉंबो बन सकते है Private सेक्टर Private Company Public सेक्टर वो एक बार एक ही करके Private Company Private सेक्टर Inspire Academy Inspire Academy Private Company Public सेक्टर वोई Inspire Academy ब्रेकेट में 60% कौन्मेंट का पब्लिक कंपनी प्राइवेट सेक्टर रिलाइंस टाटा पब्लिक कंपनी पब्लिक सेक्टर कंपनी परिल HPCL समझ मैं कहा है ये अभी अपनी सिल्बस का पाट हिता लिकेट समझाने के जरूरी है क्योंकि कई लोगों को कंपिजन होता है वाट इस प्राइवेट सेक्टर वाट इस प्राइवेट कंपनी वैसी वाट इस ओर सार ओ भी एस भी वेरी सिमिलर बड़ वेरी डिफेंट जैसे यह सिमलर भी और डिफेंट भी बहुत है तो लोग समझते ही बिदल्दी से कि क्या आई यह ठीक है न वैसी एक्जमपल मैंको समझा दिया एनिवेस ठीक है हो कि अजमाल है कि सबसुटोन गोर्फिटिंगे रही हों होंगी जोह मुटेmbिक पहले क्या होगा दोडिंग होटिए नंट यह सिंब्स एक्सापल पाच परसेंट क्या पास करना है ले बेंच ऑच आइस बोड़ाइब को 26 2 우ient कि हाँ एसार एसार अपने में आता है गया पहले एसार के बहले कौन आएगा बोर्ट चेंज ऑव रिश्टर अफिस पूने में सदाश्टी पेट से नवी पेट बोर्ट मिटिंग बोलाओ पूने से जाना है को लापूर सब्सक्राइब कुछ भी करना हो तो पहले बोल मिटिंग रइस्ट्र आफिस चेंज करना है वह गया प्लेस और बिजनस बुक्स ऑप अकॉंट्स पहले बोर्ड पहले बोर्ड पहले बोर्ड फिर बाद में कुछ-कुछ केसिस में में बतलब आग बंद करके 100% सिच्वेशन में कुछ भी डिस्कुशन करना हो कंपनी में पहले क्या पास होगा बोल मिटिंग और अजनल नबर टू किया रहेगा पासिंग और यह दो तो इसार और नौट वह आपको दिमाग लगाना पड़ेगा सोचने के लिए और वो कैसे सोचेंगे जो क्वेशन था ही लता का इसा पता कैसे जलेंगा एक मैं सोचे देखो अच्छे से मैंने क्या समझाया राइश्ट आफिस्ट करना करना है पूने के पूने में और पूने से कौलापूर में कहा लगेगा से खिंज को पूने से बैटे हो आप इसकला से बैटे हो कल मुझे पूंचे बरेक के बाद क्ला सूंट फंथे जाना है मैं आपको पुछूंगे बताऊंगा मैं आपको बताऊंगा कि चलो ब्रिक के बाद उपर बैटना है सार ऐसे कैसे हम से पुछे नहीं आपने मैं की बुछू सेम बिल्डिंग उपर बैटने उचाप खातम बोल मीटिंग में डिसक्रेशन हुआ पास हो गया क्या आप सबने र पैसे बढ़के हम रेडिया एसर क्या ओर कुछी पास कर देंगे तो वो टेंशन नहीं है वो टेंशन नहीं है बट पूछना पड़ेगा पूछना पड़ेगा तो हर चीज में पहले डिसेड़ कौन करेगा बोर्ड कहां पर आपसे पूछना है आपसे मतलब मेंबर से डिव इंपोर्तेंट है तो सम्वन वाद चींग तो इसका अशल वही ए इफ अजल रिप्ली इंपोर्तेंट कि नहीं एससर से पहले जनल मीटिंग अब उसमें वेरिम फोड़ा इंपोर्टेंट है तो और बहुत बहुन कोल इवन जनल मिटिंग अनली कॉल तो बोर्ड बिटिंग से थोदा बड़ा ऑधbell吧 नहीं दो है बोल मीटिंग मेल तो च्छर प्रसोड है बोल मीटिंग men ओछ भोट इंपरणेट है तो तो आशा थिक है चलो एओ ऐलोटसे जर्वेट से इए अ ज्गेर कैसे लेते एगे में और वह क्या अप्वार्ण पर गया उसे जिए में कुछ भी हो वो क्या कराता है special business उसे जिए में कुछ और भी हो इसके अलावा वो क्या करताएगा special business इसको लिया तो क्या बन जाएगा ordinary business यह सब और अच्छा एजम कब लेते सर पहली एजम कब लेते हैं बहुत सीथा तरूल है विदिन नाइन मन्स फॉम दे एंड आफ फैनेंशल येर पहली एजम होती है कंपनी के क्या हिंड होना से अगर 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 फैनेंशल येर नेच्ट येर का मार्च कंपनी अगर दो फ़रवरी को दो जार बाईस को फैनेंशल येर 31st March 2023 Company बनी है 2 April 2022 को तो भी वही 31st March 2023 In short Financial year हमेशा कौन सा रहेगा Next year यह दिमाग पर fit कर लो अब ट्रैकर कर देख लो अगर Company इस सुरह साल है January से December यहाँ पर आता है March Company अगर यहाँ बनी है इन तीन महनों में और Company बनी है इन 9 महनों में यह 9 महनों में तो कौन से हो गए April to December तो Company अगर बनी है मालो 2 February को तो भी साल कौन सा होगा 31st March of next year Company बनी है यहाँ यहाँ पर 2022 के तो भी कौन सा होगा Next year तो Anyhow Financial year next वाला ही यहाँ पर आएगा ठीक है ना ओके दीवय के क्वेश्चन और आया है What is the difference between member and shareholder है न तो क्या बोल सकते हैं दोनों से में क्या एंसर इस 95% कहानियों में यह percent में बोल रहां लिखना नहीं है आप क्या लिखेंगे जनरली 95% मतलब वह बना बतलब प्रूब करें दिखा 95 कैसे आया तो तो यह फर ऐसे मता ना बोल रहा हूं मैं ठीक करना जनरली members and shareholders are same frequently usually सेम रेरली member and shareholders are different कब कब सरक कंपनी कौन सी हो विदाउट share capital वाली विदाउट share capital वाली कंपनी में साधी लोग कौन होते हैं member company guarantee वेली company हो तो guarantor को क्या बोलते हैं लोग member वो शेरोल्टर नहीं होते है बताब हर केस में member होता है बर शेरोल्टर नहीं होता और दूसरा भी मैंने बढ़ाता है वाला अगर मालो बुक क्लोज है आधर्ष्ट ने वाभी एक्जामल देते न मैंने 20 सेप्टेंबर से 30 सेप्टेंबर बुक्स क्या है क्लोज रहे आधर्ष्ट शेयर भाई कि ते 19 सेप्टेंबर को अब भी कौन है क्यों कि 30 सेप्टेंबर तक बुक्स बंद है तो बुक्स में लाम किसका लिखा रहेगा आधर्ष्ट का तो अगले आठ दिन के लिए कबसे 22 सेप्टेंबर जोगों को क्या बोलता है मैं मैं बरू लोग दिखाए शेयर दिखाए बिखाए शेयर नहीं है बर चिर ओलर नहीं बड़ वई बिच का दस दिन पीरिएड जहां पर दोनों लोग अलग-अलग बट बीस तरीके पहले यह कौन था मेंबर भी शेयर ओल डर भी जोडीए एक बंदा चो मेंबर होता है वहीं कौन होता है शेयर और यह भी मेंबर शेयर ओल्डर बट वह एक तरी के बाद 20 तरी के पहले एक मोमेंट ऐसा आता है जहां पर दो लोग अलग अलग हो सकते हैं बड़ यह कानी लंबी है की शौट तरम वाली काहनी यह वाली इसको छोड़ दिया जाए साल में 45 डेस बुक्स बंद होती है उसको छोड़ दिया तो 320 दिन तो भुक्स इसलिए कि आप बोलेंगे जन्रली मेंबर अंशेरोडर आर से जन्रली हैं विंग सम्टेप्शन फोगां सब्सक्राइब चलो लेट्स कम टॉपिक तो पहला अंपड़ आते हैं एजियंग के बारे में एजियंग पहला का अब लेंगे आप विदिन 9 मंस फिन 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 फ पॉइंडर एक एजियंग होगी ओके सर दूसरा तू एजियंग बितता रहेगा विप्टीन मंस की उपर नहीं और तीसरा विदिन 6 मंस फिन फिन विद्वन फिन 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 सबसे इंड पॉइंड पॉइंड विच्वर इस अरलियर तीनों में से अपको धानक ना है ऐसा डे अर्लियर वाली डेटा है ठीक है ना कैसे समझोगे एक्जांपल को अच्छे से कैसे समझेंगे सबसे पहले विल टेक एक्जांपल पूरा एक्जांपल पढ़ लेते हैं ना आपके सामें लावाव में नोट सोर्स होंगे आपके पास एक बात दिख देना माले कंपरी बनती होंगे एक कंपनी का फॉर्स्ट एग्यम ना कब होगा जल्दी बताएंगे सब लोग औरने वाले रिप्लाएंगे चैट बॉक्स पे आपकी कंपनी बनी है 16 ऑक्टोबर 2021 को बहुत हैं सुनना एक ही रूल है क्या रूल है विदिन 9 months from the end of बहुत क्लियर है रट्टा मारने व सिंबल्स आए नौ मेहने गिनने हैं from the end of financially हाजी बताइए ओनने वाले रिप्लाइ करें फटाफट से क्या लगता है आपको डेड़ चंदन का अंसर आगया है डिसंबर 30 रिया का गया है 31 दिसंबर और बताइए फटाफट से क्या अंसर आएगा थर्टी फर्स्ट कि बराबर थर्टी फर्स्ट डिसंबर दोजार बाइस कैसे सर कंप्री कब बनी है 16 ऑक्टोबर को इसका एर कब खतम होगा मार्च में होगा 31 मार्च दोजार बाइस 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 अगरा सल बाइस और बाइस किसाब से नौ मेने कहा से किनें गया 31 मार्च से नौ मेने बोले नौ मेने में दिन नहीं गिननने परता कि 31 मार्च के बाद एप्रिल पूरा एप्रिल में जून जुलाई ऑगर सेप्टम और अक्टम नौम डिसंब खतम यह इता दिमाग लगा इसा बभी करना पड़ता है पहली बार में बिना वैसे तो वाकिव को बारा मैने मार्च चड़ा जए तो ती मैने वैसी गया बच्च कि अगला मीटिंग कब होगा 2023 में थर्ड मीटिंग कब होगा 2024 में फिर पत्चीस में फिर 26 27 28 29 30 and so on यह तो रट गया आपको कोई भी आया था फिर भी एग्यम हुई थी ऑनलाइन हुई थी पर एग्यम तो हुई थी कोई भी साल ऐसा नहीं हुआ जिंदी की मास तक के टाटा सील बहुत पुरानी कंपणी है उसके अभी रिसेंट में 260 AGM लिया है 116 AGM क्यों से रहा इसा यह कंपी कपाथी 1900 07 में तो 1908 में कौन से लिए होंगी फर्स्ट नाइन में सेकेंड 10 11 12 13 13 13 में कौन से लिए होगे होगी 6 AGM 13 से 23 16 AGM होगी 1923 में से कौन से लिए होगी 23rd AGM और 1923 से 2023 में किते लिए होगे होंगी 100 और 116 AGM लिए है बिना भूले आप चाहतों गूगल में चेक कर ले ना एक साल में एक लिए होगी है ठीक है एनिवेस तो सिक्के निजम कब होगी दोजार 24 23 में डेट के आएगी तो आपको धानक रखना है पहला रूल क्या ना है ग्याप बिट्वें तू मिटिंग शुनार्वी मोर्दैन 15 मंस और तीसरा रूल क्या था विदिन सिक्स्वाइब इंड़ इंड़ फैनेंचल यह सिक्समेशन कभ आएगा 30 सेप्टेंबर को 6 और से मेने कभ आएंगे 30 सेप्टेंबर यह ग्याप विच्श अर्लियर तो अभी तीस सेप्टेंबर 2023 है ना बट आपड अभी एमने लिया था कि यह तीस सेप्टेंबर कोंसे डेट निकलिए है यह December कौन सा डेट था लास डेट था इसके पहले हो जानी चाहिए यह लास डेट था ऐसा नहीं से कि इसी दिन लेना पड़ेंगा तो यह भी डेट कौन सी डेट निकली है लास डेट जैसे कल गाटी सेप्टेम का डेट निकला जबकि सबके एजिम कल की दिन हो गया होंगे वर क्या हम पहले ले सकते हैं यह जैसे मैं सुलार का काम देखता हूं हमने रियल में जिम कब लिया था 21 जून को लिया था तो कोई बंदागर मीटिंग कब लेना चाहता है के उननी स्म Even यू पो तो वो ले सकता है क्या क्या क क्या एजिम उननी स्मेको हो सकती है क्या हां हो सकती है तो मांने लेटे मेरी सेकैंध कब हो यह है basically कब हो यह आपको तो बसème हमंई इन देखना है क्या है डेट और मन्त और नवं भाले मुझे पहले तो कि आप मुझे डीट बतायां कि कौ के सिट डेट ऑफ एजी एम थ क्या रहेगे देफरीने का और 24 की डेट रहेगी और 24 कौण कौन सा तारीक और कौन सा महीना आपका नाम क्या है कि विदी क्या एंसर क्या होगा कि जानवी कि अथर वह कि एक देड़ बता हूँ डेट डेट 14 अगस्ट ठीक है हाँ जी और ठीक है एंसर के आचुका है 19 अगस्ट कैसे नैंटीन में को इजम होई थी नैंटीन में से नैंटीन में बारा में नैंटीन जून 19 जुलाइ 19 अगस्ट नैंटीन अगस्ट अइंसर आएगा तीस सेप्टेमर आंसर रॉंग नहीं है बट इसमिटिंग अनटीज अगस्ट अलसो वाट यू आपने देखाव बापस है विदी फोर्ट एजम कब लेंगे कि दोजार पत्थीस को लेंगे ये बात पक्की हो गई कि फिफ्ट एजियम सरी फॉर्ट एजियम कब लेंगे पत्चीस में लेंगे अब आपको डेट और मन्थ फिर से बताना है क्यां सर आएगा तीस सेप्टेंबर वैसे तो डेट किते आनी चीए थी 19 नवेंबर ना जैसे यहां से पंद्रा मैंनी किने आएंगे 19 बट नॉम्बर आता है मन में भी आएगा मूभी आगा लेकिन आपको प्रेटेस से माल में पढ़ जाएगा कि नॉम्बर आते हो एक मिन न आउंबर इधर में क्या हुआ था आउगस्ट की सेप्टेंबर आउगस्ट आपको कौन सा डेट चूज करना इंशॉट वो डेट जिस डेट के बाद लेने से नॉन कंप्लेंस ना हो वो डेट चूज करनी है नैंटीन दॉगस्ट नहीं है क्या मीटिक इसके पहले भी हो सकत आउगस्ट को 19 अगस्ट को 19 अगस्ट बारा मैने सेप्टेंबर ओक्टब नॉवंबर 19 नॉवंबर वोड़ विच देट पंद्रा मैने वाली इफ सम्वन से 19 नॉवंबर वो रॉंग नहीं है ऐस पर पंद्रा मैना बारो ब्लंडर कर रहा है बिकॉस तो यह कब ले लिया 30 स तो जीट कुछ करनी है 30 सेप्टेंबर ऐसे एंड इस और एंसर कौन सा आएगा 30 सेप्टेंबर और यह भी लास्ट इट इसके पहले ले सकते हैं बेरी बेरी बहुत अच्छी बात है तो यह डिटा को धानक नहीं है वहां के एक्जाम में इस से कॉशन आते हैं यह कॉशन आ दिया तो भी इस डेट से 30 साथ दिर भी क्या फाइल करना है और अभी बतातों आपको अच्छे से एक ही बाताता हूं अभी बहुत आगे पने पढ़ेंगे 137 section number 137 बताता क्या है क्या आपको क्या फाइल करना है रूसी को बैलेंशीट 129 में बताते हैं बैलेंशीट वह भी बताते हैं अभी हिंटे देता हूं वहीं स्टडी 137 section number तब से आपको बताते हो कि अभी से यह टापिक आपको रखना है कि वावे भी डेट कौन से रहेगी डेट दाना है ठीक है ना कई लोग यहां पर एंसर दे पार है सई सई कई लोग एंसर लिख रहें पर दिलीट करते है ठीक है ना क्लिए सबकुच्छे से दिजिस हाँ रूडर्स्टेंड गाप्स अंदेट्स ओल्स तिंग चलो बागी क्या क्या है यह सब में था एक रूल और है एक्सेंशन वाला एक्सेंशन वाला एक्सेंशन मतलब आरुसी क्या कर सकता है special case में वहां पर के में में पर क्या कर सकता है एक्सेंट कर सकता है वह करकर करेंगा maximum 3 months करेंगा कुछ भी हो जाए ऐसा कोई extension नहीं मिलेगा किसके लिए फॉस्ट इंदर होता है विदिन नाइन मंस तो लॉके नज़रों में नाइन मंस का मतलब होता है six plus three nine and what is the rule for second एजियम विदिन six months बाकी सब एजियम कब होती है second एजियम के बाद within six months पहले एजियम कब होती है अब मिलेगा जब आप आरुजी को explain करोगे convince करोगे तो कोई fix answer नहीं है कि मिलेगा ही मिलेगा ठीक है ना चलिए कि एक बादे डेट्स बता दू देख लो इसका फोटो ले लो चाहो तो कि कुछ फोटो लें से कुछ होगा नहीं कि समझ में आएगा नहीं आपको concept द्यान अकना है सारा डिपेंट किस पर करेंगा अपका theory फिर भी इसका फोटो चाहो तो आप ले सकते हो if you want just to understand क्योंकि यह मैंने अपना मन से लिखा है फोटो लें कि कुछ नहीं होगा एक्जाम अगर हलके से इसको क्या कर दी है और उन्हें यहां पर देख अभी जो मुझे जानते होंको बता है बाकी लोग जो नहीं जानते होंको मालूम नहीं है अगर यहां पर मैंने पंद्रा में लिख दिया और अन्लें वाले रिप्लाइग करें इसवां कि पंद्रा में तो क्या एंसर होगा है ना है अट है इसवां कि पंद्रा में तो अंसर क्या होगा ना एंसर क्या होगा कि 15th august ब्रफिट मांको क्या आता है नैशनल बोलिड यह उस दिन एजर्श म नहीं होती है तो आपको 14 अगस्ट लेना पड़ेगा तो पर पंदरा में था तो पंदरा आगस्त नहीं होती है इसलिए आपको द्धान रखते वे चलना पड़ेगा है ना चलो एनिवेस यह आपका एंसर बाकी रूल क्या किया फिर AGM के होती है 9 a.m. to 6 p.m. इसको बुलते हैं बिजनस आर बिजनस इसलिए मैं बचलता रटने के लिए अच्छा तरीका है नैंटी सिक्स सेक्शन नंबर का तरीका कैसे याद रखोगे नाइन टू सिक्स एजिंग में टाइम क्या है नाइन एम टू सिक्स पीम एजिएम का सेक्शन क सकते हैं इन्डिया में कहीं बहुत ने सकते हैं कहीं पूट निते पॉलिक प्लिक एंडिया में कहीं बहुता स्वाइड अगर कंशन किसका मिल जाए मेंबर्स का मिल जाए ठीक है ना फिर प्राइवेट कंपनी पैसे डेट फिक्स कर सकते वो तो ठीक है ना वो तो छोड़ दो बत्लम नहीं है 9798 कोई दम नहीं है 97 अगर AGM कंपनी नहीं बुला रही इतना सब करने के बाद इतना सब पढ कई गल मेंब्स कॉल जन्रल मेंटिन जमसेल्फ कमेंट चॉरम है कन जर आएगा जन्रल मिटिंग जमसेल्फ क्या जराएगा चाहिन मेंबर्स कॉल जर्राम इडिंग थेश्ड नशेल्फ एंसलिक बुलने बात भी किले एजचिहें कल सकते हैं क्या खुद से इसले मैं पको आपको बताना एक्जाम में जडर मिटिंग बोला है करता है अगर वह aGM है तो मैंबर्स कभी खुद कॉल नहीं कर सकते हैं और अगर कंपनी कोन सी एजियम के बात हो रही है एजियम की तो मेंबर खुद भी एजियम कॉल कर सकते सेक्शन नमबर हंडेंड में और उसके लावा वो है एंटी बोल सकते 98 में तो एंसर येस भी नहीं है या अंसर नो भी नहीं है आप जिसे बोल दिया नो मतला आपने एजियम का भी अपने एजियम में भी यह बोल दिया है आप यह यह नो नहीं बोल सकते इस इस नोन एस फर्स्ट क्वेस्टन जो आता है कमेंड वाला इसा नहीं होना चाहिए जनल में भी एजी आम है एजी हम है एजी एम है ना तो आपको बहुत बैर सी लिखना पड़ेगा हो दी तो राइट एंसर फूर पारग्राफ पहला वेदर मेंबस कॉल दिमसे और इपेंड आप आप अप आप यह लिख दिया तो बहुत बढ़ी आ हो गया पर आप अगया पाता है कि कोश्टन कैसा है मैं मिलता हो घृट्व कैसा है पॉजटिव निगेटिव कोश्टन कैसा है कैन मेंबस काल जानमीन तेंसल्फ थैजू पॉजुट टोन से पारग्राफ तुमें का यह रहेगा मेंशा पॉजटिव एंसर भादभ पहले हैं a section number 100 EGM yes a member can call general meeting provided that general meeting will be a EGM where a member can either approach to the board and if board doesn't want take EGM within 45 days member can themselves call the meeting within 45 days if they have a one-tenth of the year you have a poor again chip the paragraph two however paragraph three there is one situation if the company is if you are talking about AGM as a general meeting then member doesn't have a right then he can only go for section 97 and CLT and paragraph four hence proved yes a member can call provided it is you get tone positive question or a plane tone negative no he cannot do negativity you should put a positive tone in the answer which can go to ठीक है और एक सेक्शन और सुन लो 121 लग गया वर 121 रिपोर्ट ऑब एग्यम यह क्या है सर अगर कंपनी कौन सी कंपनी होगी पहला धानक नाए कंपनी कौन सी होगी लिस्टेड तो इसको एग्यम के 30 दिंग अंदर क्या करना है आर उसी को एक फॉर्म भरना है जिसका नाम ह इसका नाम क्या रहेगा रिपोर्ट ऑफ एग्यम इन शॉट क्या बताएंगे आप इसमें एग्यम का पूरा का पूरा पूरा ब्रिक अप बतार एग्यम टाइम कितना बज़ेगा था 1230 पीम का बड़ एग्जेक स्टाफ कभ वह मिटिंग सब्सक्राइब ट्वेल एग्जम पंदरा या 30 को अपर पड़ेंगे बार किता को रहा हम आया था फिप्टीटी एक्जमपल बोरा फिप्टी टू आपके मिटी में क्या क्या हुआ था वह था वह बताएंगे चेर्में कौन ए कंपनी का लेंट से रिए लाइंस कंपनी है चेर्में कॉरेंट वेस्टे दो हु पाना चाहिए आप यह बताई कि चैर्में जो था वो नहीं था या तो चैर्में सब्सक्राइब कॉन मुखिशंबा नहीं तो ही वस चैर्मेंट कंपनी यह बाइडिफॉल्ट विकंद चैर्मेंट मीटिंग रिपोर्ट ऑफ एजियम एजियम में उस एक घंटे के दौरान क्य है क्या हुआ वह आप क्या करेंगे ब्रीफ करेंगे वो सब फॉममेट तुसेंगे इसका फॉर्मेट है पर्टाप फोपरभा लिखा रहता है स्टाइम डाल दिए एंड टाइम डाल जै कोरम कितना था जो भी लिखा है डाल जाओ क्या सभी एसर थे क्या नहीं ओर भीते कित टिंड दलो टियंज लगा अप्लोड रो किति दिन में इस दिन रखेंन नहीं पुलाद डॉल सबस्क्रक्राइब थील्स हा की आजी किसे मिलती और सब को ई Jeanne नौर्मली कब होती है यूजली कब होती है अभी जो मैरे फिछले एक्साम करवाया था अगर में इतने मजे निलेता इतना मजे लेता नहीं कहां यह वाले पॉइंट में अगर हमने यहां पर पहला डिटके निगरी तो सबस्क्राइब कर देख दिख सबस्क्राइब कर देख स साल सेप्टेंबर में अब जैसे सब कंपशन कब थे करना होगा तो क्या करना होगा कि जोनर मिटिंगे सार्पास करना होगा है गरव में करते हैं की जानर मेन करते हैं किसी नूवमब्र 400 पर ओकाश। ऊब यह अदो एक पर उने वाले जनल मेटिंग क्या कहलाती है इजी एम एक्टरॉणरी जन्रल मिटिंग ठीक है है कि तो यह अब यह की दिए गरूल इसम कौन बुलाता है बोर्ड खुद बुला सकता है बोर्ड किसी मेंबर के बोलने पर बोला सकता है अगर मेंबर के बोलने बोर्ड नहीं बोलाया तो बोर्ड मेंबर खुद भी जो भी मैंने बढ़ाया था और चौता मेंबर किसको बोल सकता है सेक्शन कौन था इसके लिए को इस इब बोलने इस लिए डाइन फोग गी मेंबर कि लिए आज होंगे वन तेन यह टेन परसेंट इस नोट कितने मेंबर और सोंगे उसकी पास क्या हो और शेयर वो शेयर के वो मर शैयर के पास चैपिटल इसिपिया होना चाहिए वोटिंग राइट ऐसा रहो कि बनों पड़ा कम पंदी के पास क्या शेयर से प्रिफरेंश चेयर पचीस परसेंट और क्या बोलान चाहता है इजी अम इसके पार उसका वूटिंग राइट ही नहीं है इस पर धान कर रखना आपको दो वर्ट कॉंसे दो वर्ट उसके पास क्य शाहिए 1 10th क्या पेड़ क्या पर कौंसे वाले पेड़ु एड़े पेड़ा इसके पास वोटिंग रेट तो क्वेश्चन वापस इस में पुछा चाह सकता है कि कैन वनमेंबर अलोन कॉल बिग्र कोमेंड जोन दो आपने हैं पोल दिया मतलग मतलब यह एक हो गहां कि हां एक बंदाल आ सकता है एक बंदाल आ सकता है यह मतलब होगै जो किजंब ही right completely wrong है क्या क्या एक बंदाल खता है डेपकर करता है स्थार अगर उसे एक इसलिए आपको बहुत केरफुली एंसर की ड्राफ्टिंग करनी है क्वेश्चन कैसा पूछा जा रहा है उसकी एसाप से ठीक है ना यूनिट रिमेंबर इसमें कुछ आइस सच नहीं है इजिए cans member बुलाये तो कबतले होनी चाहिए रग त्ध sure एंबर के बोलने पर बॉलेगा और अधेर को और बॉक्त अपतिश्यम को एजियन की डेट से 45 दिसके रही होनी चाहिए नहीं कुलाया तो मेंबर खुद भी क्या कर सकते एगम को कॉल कर सकते है बरावा धानाक पना करना है ठीक है तो इतना काफी बेसिक सब्सक्राइब कर ठीक है चलो विल टेक ब्रेक एंड ब्रेक के वाद हम लोग कवर करें कि सेक्शन नमबर 101 के आगे से विच विच विछ तॉक अबाउट द इस ना इसका बढ़ाए नहीं लिकिन इसका बूस्ट शाहिए और आगर आप नाम भी डालेंगे गूगल पे यूटूब पे भी तुशार पाड़े एस्बीओ तो भी आपको वीडियो मिल जागा मेरा वह आप रिविजल में देख सकते कि विए दस्विट में पढ़ाना ब आप कर सकते हो अच्छे से हैं ना 91 क्या था आप को याद है क्लोजिंग आफ राइस्टर मेंबर्स 92 क्या था अन्यूवल रिटन ठीक है यह हमने पड़ा 93 क्या था स्टेकोलडर चेंजर के बारे में 94 चैनल प्लेस या इंस्पेक्शन कर सकते क्या वो सब था यह पर यह प्रेम प्रेंपछी एविदेंस वाला यह वीजिएम एजियम 97-98 एंचल्टी मीटिंग कॉल करेगा बर यह एजियम कॉल करेगा गुजियम कॉल करेगा 99 पैनल्टी पॉर नॉट टेकिंग एजियम विदेस दो पैनल्टी पॉर इजियम एजियम एजियम एक साथ अपने इतरा सेक्शन पढ़ लिए च्छे से और याद भी हो गये बिना रत्ता मरवाए याद हो गए तो आपको यह 12 सेक्शन आद रखने है 12-13 सेक्शन जो भी हो गए टीक है ना ब्रेक के बास्ट भी स्टार्ट विद वन जिरो वन से लिके 1118 तो पूरा टीक है तो यह गया आपका एंसर ब्रेक आपका कब तक रहेगा 145 टीक है ना विस् थीक है ना फटावर से आजएगेगा 145 पीम को जल्दी जल्दी ब्रेक लेके सो था विकेन कंट्रीव टिल 334 अक्लॉक्त कम लोग कंवर कर लेंगे तनु चौधरी सब्सक्राइब के स्टेडी से से हो सकता है कि बिल्कुल यस अगर आप एक कांट से क्ली आ रहे हैं तो बिल्कुल से हो सकता है कि बिल्कुल से हो सकता है कि बिल्कुल से हो सकता है कि बिल्कुल से हो सकता है अरे वो अरे वो झाल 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 जुआ से क्या किये है होल एक कि दिक किये उस पूंपपनी कुछ निम्हें देती आउन वोटिक तो का से देंगी बात फ़्दम हो गई 107 सेवन वोटिंग इवोटिंग कैसे करते यह वोटिंग के तरीके किने होते कंपणी में कितने प्रकार है वोटिंग के अगर कंपनी में कितने मिम्बर्स हो या तो कंपनी कौनसी हो लिस्टेड और थाउजन प्लस जहां पर शेरोल्डर से उस कंपनी में इवोटिंग क्या है इंडरीक्टली बोलेंगे तो उल्टा कर लो जो लिस्टेड नहीं है जिसके कितने मेंबर्स होंगे हजार से कम वो चाहे तो मिटिंग अब एक प्राइवेट कंपनी में 20 मेंबर्स है कैंडे टेक मि इस शुड़े टेक अप्शन है तो लेना पड़ेगा क्या नो क्या ले सकते है क्या अब 20 मेंबर में आपको बहुत जाता इच्छा हो रही क्या करने की मिटिंग लेने की आपकी मरजी भई कंपनी आपकी पैसे आपके उड़ाओ क्यों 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 खर्चा बहुत होता है सि नहीं किया आपने तो कोई केस करेगा नहीं तो इनके लिए और इनके लिए क्यों को मेंबर जादा है और अगर आपने वोटिंग नहीं रखी तो फिसिकली मीटिंग में लोग कम आते हैं और कम लोग आकर के वोटिंग करते हैं और वोटिंग में वोट करते हैं कम और एजन वर्सी जितने लोग अरे मतलब वकर कंपनी है पाच यार मेंबर्स है और आए 50 है 40 ने बोला हाँ 10 ने बोला ना तो क्या हो गया ऐसार पास मतलब खड़े-खड़े बतल मतलब 40 लोगों ने क्या किया चारजार 960 लोगों की इज्जत और पूरा दुनिया कर लिया आगे क्या होने वाला है शौर्ट भी यह मतलब 40 लोगों के सब्सक्राइब कर लिया कि बाकी के लोगों के सब्सक्राइब जिन्दिगी में यह मतलब डिवरेंट नहीं चाहिए एक एजए मोरिती डिवरेंट सब्सक्राइब करना तुमने खड़ेगर नहीं बोलके चारदा 4960 लोगों का बरबाद कर दिन्दिगी अब इस पर गलती किसकी है उन 4900 की भी है इतना था तो आय क्यों नहीं इसलिए इसलिए तो अगर ऐसा होता तो मैं इसको आलाव नहीं करता यह राइट क्यों है क्यों क कि यह कम से कम वो कुछ लोगों मैंसे चो कंपनी की चंदा करते इसलिए तो यह ने बोला नहीं मतलब सही बोला यह लगता है अब यह फटी लोग मिलके बाकी लोगों को बरबात कर दिया यह यह बीए का अलग अगल है बड़ यह लोगल एंगल है इमोशनल आंगल है लीग लुट कर लोगों में कोच अच्छा होंगा खतम बात कटम बात तो लॉटिक लिए यह सही है इमोशनली यह सहला फॉटी बैट के घड़े करें लुट कर लो लुट कर लो तो बिचका रस्ता क्या निकालते है लुट बड़ी कंपनी में क्या रग देता है इस वोटिंग तो कुछ ऐसा को जिससे की आई डोंट वांट पाफचार लोग वोट करें पर आए डोंट वांट की पचास वोट करें तो पच्छा थाधा होना चाहिए पाच आर नहीं वाचलता लेकिन थे पास्तोद हो जाए पास्तों कैसे होंगे एक तरीका है फिफ्टी लोग कहां से दी वोटिंग तो बिटंग में लिंट रहे हो रोगल हो कि वह ए NICK वोटिंग तो यह विटिंग हटेभी आप फ्रेक सलीड स्व ओन्स को यह भूकिंड कि अगर एंग कहुं लाइंगे उनको मीटिंग में कैसे वोट करना होगा पोल से और उनको सेक्षिन लागेगा वन जीरो नाइन सब्सक्राइब करेंगे मतलब इसकी तरीका है विटीव बैलेट बॉक्स और बैलेट पेपर खुछ से सब्सक्राइब करेंगे फोल करेंगे डाल देंगे कौन लोग जो मिटिंग में आये हैं और एक केडिगरी हो रहे हैं सेक्षिन नमबर वन वन जिरो ऐसी कुछ लोग हो सकते कंपनी पर जो रेरेस्ट है बहुत रेर है कौन से लोग जो AGM में भी नहीं आ रहे हैं जिनकी पास लाओ उसके ओन्लाइइन सुभी नहीं है बहुत रार्यार यहारर जो जीशन मैरी मदर मेरे माग नाविए मैरे माक नावर कर दिया खड़क हो प्रिव मेरे अदर को फॉन उठाना भी नियाता अबेश्राव रहा हूँ मैं पब्लिक चैनल पर मैं उनकी बजतिनी कर रहा हूँ मैं बता चाहती हो कितनी टीपिकल जो हिस थे इतीपदोगों से एक प्रिए आपकड्राउंड घर से आते हैं जिसके टेकनीकल से भी समझता न आगे रहे बंदर हो चल रहा हुसका वह फोन रख दिया तो रख दिया फिर पहल जा कि नहीं वह लाल फटन दवाने पड़ती है ऐसी मेरी मदर है इतनी इनुसेंट इतनी सिंपल सी अब ऐसे मदर के नाम पर मैंने शेयर बाइख कर दिये अब मैं तो चाता हूं कि मेरा मतांने विवह कर दिया अब गल्ती मेरी से क्थोगाई मैं लाइं के मेरे मां के नाम पिए शेयोड़ि 872- cycles के नाम पर है यह मेरी मां आप लेटर हमें डाएं देल ने वो यह करना वाली है मेरे तेक और प्षो यह बेज़ो लेटर बेज़ेंस्ट लो कि इस बाएं तो आ है धा बेज़ो मैं घरबे पेपर पड़ओं कि अभी पर पंड़ना आता है यह निते पर पड़ औंगी स्विक्षा करूँगी भी फेज यहां 107 और वहां पर फेंट होगा मताब सब यह बैटे हो तो सब को शुआ फेंट का आप्शन मिलेगा अधार अर्गर शुआ फेंट नहीं है इवोटिंग है तो जो घर बैटे वोट करेंगे यह लोक्त्रणिक से जो मीटिंग में वोट करेंगे फोल से और जो दोनुन नही नहीं होता है तो पोल भी चुपाके और बैले मेरा में चुपाके होगा था रह तो आर आगे लिए कर रहा है वाला देखे कि फिस्टूज वाला देखे मैं नोट्स नहीं देने वाला मैं अपसे पैसे ले नहीं रहा हूं और आपको कुछ नोट्स प्रिंट भी निकार आँगा कुछ नोट्स दूँ आपको पृंट्स निकाल के उनको दू बिना पीदिएफ में तो बेद्भा हो गया मैंने पहले बोल दिया में नोट्स दे दूँगा बट प्रिंट में आपको दूगा रूंको किसको दूगा नहीं मेरा फेट्रीटमेंट सब के लिए यह नोट्स ए ग्रूप पे इसको प्रिंट आउट चीप रिंट निकालो जिसको ऑनल करना करो मेरा टीटमेंट फियर दे दिया मैंने मैंने पहली बोल दिया वीटूप पर वीडियो पर की मेरा लाइफ क्लास है और फेस्ट वेस्ट भी है इसका यह नहीं कि बाकि दो जाई सो बच्चे जो ऑनलान देख रहे वो लोग यहां आना चाहते नहीं थे हैं मैंको मना नहीं किया मेरे टीटमेंट सबके लिए एट क्या है की कूछ असा मत करो जिसते कोई बंदा काली मारे कभी आपको तो लोग्ता अबसे लाओ में तो आपको यह फॉलो करना ही है इस प्रिवेजिज़ फॉलो करने पढ़ेंगे सबको सेम टीटमेंट देनी है या तो इस और कि फहों करना फिरा के लोकर चेंपना नाइए यह यह ज़ों न पैते हैं च पर फर यह जों पूस्टेक्र साथ जा टरह फॉता है मरेशा पंद्धूर। गया पाच्व में टाइम लगेगा बाकिव मैंक्र मालों इंडिमें डाराइट्टर है इने डाइनिन अधर काकर टर्म पासर का था वो खतम हो गया तो ही इन फ्रेंद फड्रेक्स्वर्ट फाइव एर पासिंग only SR पहले term के लिए ओवर और next term के लिए होता है symbol की लिए होता है 5-5-3 a person can be appointed for Madame for Maximum one term of 5 year अच्छा लगा थो reappointed for one more term of 5 year दो term हो गया और अच्छा लगा नहीं लग सकता अच्छा 3 था का?. break लेना पड़ेगा कौंसर director है? Independent independent वो दूर कड़ा रिटर और आपके साथ कंभी से चिपकावा पंदा सल से ऐसे नहीं होता है यूनीड टू में के मगाप आप प्रियर्स पास साल पहला और अगला पास साल ऐसार उसके बाद तीन साल का ब्रेक से किंब पास साल के लिए तो सरा पास करना पड़ेगा ऐसार पास करने के लिएव को भून देखना परा सिंक्राइब फ्र थीन हो तो तो नोने होड़ा बूलना पड़ेगा ऐसे कर ऊए एट बिएंग होड़ा टू है मोती कि अ चंदन ऑ het में पोश्ट पैड होता है शोओ फैंड में सेक्षिन नंबर 109 होता है पूल बाता शोओ फैंड में मीटिंग हो रही है और इस सम्वाइब इस नोट इंटरेस्टेट बाइस वाइब आस्क पॉर और ऐसा हमने किया है बहुत जगह पे कुछ-कुछ कंपनियों में डारेक्टर में जगड़े हो रहे थे तो हमको बता था कि आपर शोओ फैंड से वोटिंग करना रिस्की हो जाएगा तो हमने क्या किया मिटिंग में कितने के लोग ते से 12 लोग थे फिर हमने क्या आर्रेंजम 109 आ सकता है वंजो तो यह कभी नहीं आएगा यह कट्र दूश्मन है इमाजिन गूरो यई एसफाट एंग आरेट काट्र दूश्मन है जहां 7 माइट नहीं आता कभी एससे वह जाख़ों यहां जया से वन्हाइघ नहीं हैए गहां ऑने नहीं आएगा जहां दुष्मन क्या बोलके कि वह यहां तुम्हारा केस अलग है मैं आ जाता हूं तो 9 कहां भागते हैं दुन तरह भागता है हो सेवें एट टैन सेवें एट आ टेन दोनों घर से बेचके होता है सेवन और नाइन दोनों AGM में होता है which is seven Show Off Ends होता है कि नाइन जाण शोरियो सकता वहां पर आए है उंक तत्त वन यहां यहां नाइन नाइन कि यहाद हो जाए है ना ऐसे है कि अ बागी कि इलिट्रोंट्रोनी मीटिंग इसमें कि पना पता दिया किस कंपनी की रूल से वाले अगर लिस्टे रहते हो यहां फिर माग्जिमम मिनिम्म सब्सक्राइब विद्वाद से ना इंक लिए अग नो बेना हो गे इंचेंट नोटि जी कि देखो बागी सब कॉपी पेस्ट है यूरीट टो हायर विकाज आप में वूटिंग किया है तो अभी किसको हायर किया होगा एनस्टील या सीडिया सब कोई तो इक डिपॉस्ट्री होगा उसारा टाइप करेंगे है ना सिस्टम या बालेट पेपर जो भी कुछ है यह कभी पेस्ट है यह सब्सक्षान यह वन जरो वन यू विल स्टेल दो मैंनर वही वोटिंग देखो आपके सार नुटिस में यह वाला अभी वाला इस अब बरगे क्या दिया है नोने यह तो कपका है कि सेवंडिंगा ना थ्री वाला यह वाला हाँ यहां पर इन्होंने क्या दिया बरबर कि अ लिज़ो यह पूरा कैसा है यह क्या चिछ का है वोटिंग कैसे होगी है यह को ए यूवर कोड्स आप क्या सकान कर सकते हो आप खुलो कैसी वोटिंग करो कि यह पूरा प्रोसीजर पार्ट है यह वोटिंग कैसे होगी है वाइम शोविंग यू दिखा हम आपको यह बताने के लिए कि लॉब होता है कि सब्सक्राइब कोई कंपनी किसमें ले रिमिटिंग यह वोटिंग में देने टू इंडिकेट दो प्रोसेस इंद नोटिस इसल्फ नोटिस में को क्या बताना पड़ेगा प्रोसेस ओफ इवोटिंग प्रोसेस ओफ इवोटिंग कि किस प्रोसेस में प्रोसेस में होगी वोटिंग नेश्डील है सीडी एसले ओपन कवोगा इवोटिंग प्रोसेस क्लोस कवोगा सब बताना पड़ता है ठीक है ना पेपर में चाहपेंगे आप किती पार चाहपेंगे आप Sun to paper में study फ्लाइड पर्थर व्यक्रमोसे ऑफर्फ पर प्रक। में उसा हम थ्यक्रम इंग्जकुल्ज में अचफ्चान इंग्लिश्च नींड इन प्रक। प्रक। में डियन खेंग व fact रिमोट्प विए इँ पॉर्ण रिमोटी वोटिंग मतलब अच्छा देर टुटेपस वोटिंग अच्छा पता है कुछ लोग क्या कर रहे है पॉल के जगह पर देयर वट आ दूइंग इस इसको भूल को पॉल के जगह पर क्या चालो किया है इंस्ट इवोटिंग इस सबको नया सुनने मिलेगा अब आप लोगों को कोई पढ़ाता नहीं है मैं भी निपढ़ाता उसको एक्च्छुली चिलेपस भी नहीं है बच सुन लो इवोटिंग के जगह पैचकल स्वरी इंस्टेड आफ पोल क्या शुरू हुआ है इंस्टेड तो दराट टू इवोटिंग इवोटिंगे दो नाम हो गए कौंसे कौंसे रिमोट और उस्टेड बहुत इसी अंसर समघ में आजाएगा यह आप एक वरड उसकिया किया है रिमोटिवोटिंग इवोटिंग क्या होती है समघ में आजाए अपको जो basic rule पढ़ा है आप घरव पेड़े क्या करो लॉग इडी पासफर्ट से वोट करो वाट अपर दूस पीपल वो केम यह उगर क्या करना उनकी लिए बैलेट बॉक्स को पोल करो बड़ यार फिर वही वाली बात जब इतना क्लोज आ गए शोफेंड से का पहुंचेंगे लोग डोंट गिव शोफेंड ग अंदर तो जूचाल पोल में होता था वही काम पोल ही है यह भी बस क्या थर गया मैंने उदर में कॉर्णा में क्या रख दिनागा बैलेड बॉक्स वो ना करते मैंने क्या करती है एक आपको भी कौन साम ऑप्शन दिया इवोटिंग का बड़ एक मिनिट आपको कर मैं नॉर्मली वूटिंग दूँगा तो कुछ लोगों को कि अब पता होग अच्छा से इवोटिंग नॉर्मली बंद कब हो जाती है एग्गेफ में के एक दिन पहले साम को कि तो बज़े पांच बज़े इवोटिंग बंद हो जाती किसके लिए रिमोट इवोटिंग तो चो एजियुम में आया है उसके लिए वह वितिंग फिर से क तो इमेल की वोटिंग कब बंद हो चुकी है एक दिन पहले पाच बजे तुम कि तभी कर लो तुमारे मुबाइल तुम्हें टैबलेट से कुछ नहीं होगा हम तुमको टैबलेट देंगे कमपनी अगर मेंबर साथ आने वाले तो कमपनी 60 टैबलेट अरेंच करती है कमपनी नहीं करती को न करता है एनाज्ट यह सीडी एसल इसलिए पैसे बहुत बढ़ते इसके 60 टैबलेट गोलाना पड़ता है उसको 60 नहीं हो 120 भी टैबलेट हो सकते हो 180 भी हो सकते हो तो वह एक और वहां पर आपका पुराना इमेल वाला लिंक काम नहीं करता किसकी बात कर रहा हूं मैं वापस समझा देता हूं यह लोग कौन से लोग है जो एग्यम में नहीं आ रहे हैं तो यह वोट कप करेंगे और वाला पॉइंट तीन दीन का पिरेड होता है वह भी कव क्यम होता है और यह वोट करेंगे अब को यह लोग कौनसे लोग है जो मीटिंग में वोट करेंगे कम मीटिंग में आएंगे आजेंडा सुनेंगे आपने कुछेंगे जब इनको दो न्यक्या सिंब जाएंगे तुछ क्या वाले हैं वोट करने वाले अर प्रकांव के अधिका बाद जो आइ ज nimmt बला नीदा हदो थैनंगे फोल सस्था सुनद़ डिकंव अब्शन है सब प्रिंटर्टे कर लो बैले टेबल परक दो पैंसिल दे दो पैंसिल दे दो टिक करेंगे फुल करेंगे बेरी सिंपल बट इस पर वही वाली बात है पिर मेरा मेरा मतलब जो स्कुटिन आधर उसका काम बढ़ जाएगा पेपर चेक करो समय राइटिंग में नहीं आ रही है हैँ किसी लिए मैसा हांजर क्या रही है के कि सब्सके सब्सक्राइब रहा है औने लगा बचाने का तरीकट क्या सकता है आघ नहीं चाल रहा है और ढुद हो है और बंद और क्या हुए देए remote e-voting and what I will give them instant e-voting tablet लो, vote करो वापस दो, खतम instant अगर AGM हो रही है यह कौन से example से जहां पर AGM physical हो रही है तो proxy तो आए गा ही हाँ proxy आएगा मैं अजुम कर रहा हूँ कि AGM physically हो रही और लोग साक्षात आ रहे है तो जो आ रहे है वो खुद नहीं है कि तो किसको भेज़ेंगे वो तो अपनी वो रूल fix ही है हाँ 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 बनिशा बोल रही न वहीवाल एंसर है सब के बीसे में भी तो e-voting होती है के बीसे लिए वो टिंग कौन सी वो टिंग है तो गपते हैं यह नहीं होजकता ना किसी सब्सक्रारें चानल के बोल रहे है पहला अपके सामने टैबलेट पर नहीं होंगा ब्रौपर टैबलेट होता है प्रोपर टैबलेट टेबलेट तब देखा त्वागरेचे वाला एपल का या फिर अबुर सैमसंग का आपके एकुट का सब्सक्राइब ओगाइज उसके नहीं है ततों है WOW आपके तबीड आपया हो कर आप Korean हाटें और हटल में वह आता है वेटर ऐता है थाम कैसे सब आप्सश्र बसाला अपार टिक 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 मेद हो जेहां मेरा फाहर गे यहां पर इसे टिक टिक किया दोतेर आइटम लिए खड़ा हो गया अभी और देखे आओ गया अब नॉर्माल में किया तो लिखता है जाता है यह अब उसे टिक अब आब देखे में उसे इन शोट वी अष्टीज गेव सी कैस फूब रही तो को भी सुट्टिनेजर ग्राटिट फोरिचिए चुटिनेजर पार गोडए चुट्टिंग द गणी गोड़िगे civी फेरें ट्रांस्टिनेजर इस फोर्णीड पार्याइन शुल्मैट और इस प क्या होता है यह है वो 1008 बोटने नाइन ने जो पोल यह ते ऊफिक क्रणा रिजल्ट कर Shortly क्वुड़ को रोंगे सह का इसाम लो की सामने इंफ्रयंट घ्रन विटनेस थिए जान वह जाए कि एक गःए सामने अगर होगा उपन तो में दिखा जाता हूं लुप इस तरह से आप करेंगे नाइस नहीं हो ठीक है झारो एक बैलेड पेबर होता है और वेलेड मेरमा क्या करना होता है पिलल होता है और उस प्रकारत प्रकारत लब देखोगे यह यह इस दिस घ्ज ग्जम्पल भर टिपिकल बैलेट बॉक्स एक टिपिकल बालइड बाक्स ओ प्रिया जो ब्लैंक वाला बालइड बॉक्स ते जो का मेरे फोटो निकाल होगा क्योंकि यहां पर दिख सकते दो फीमेल से विजा नतिंग बड़ यहां पर हमारे कहानी में कौन है टूविटनेस जो की इंप्रमेंट नहीं कि दोनों मेरे पार्टनर्स है जो नागपूर में काम देखते हैं और दूसरी लड़की वो मुंबई से द दोनों पार्टनर है वो दिखती अभी नापपूर में रहती है तो शीजिन नापपूर में पूने आ गया और मुंबई में तो हमारे में अच्छे हो जाता है अलग लग क्लाइंट क्या जाते है इसको क्लाइंट मिल गया लेकिन जल्दी से एक्स्पेडिस नहीं आती है सार क्या करूं तो हम लोग है हम पूने में लिए तो काम हो जाता है नापपूर चोटा शोटा शहर है तो वहां पर लेकिन लिप्ति और हमारे बास स्टाफ बैटा हुआ है तो काम कई बार हम नहीं कर सकते काम उतर भी स्था तो को विच्वाइब लिए कि नो नीट च्रवेल फ सब करते हैं कि काउंटिंग करो इन फ्रेंट आफ टू विटनेस इसकी काउंटिंग करके रिजल्ट संभीट करना होता है ठीक है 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 डन है फिर वह देखो वाड़े में रोल क्या होना चाहिए डबल वोट नाव डबल वोट मतलव है अब मालों जैसे कि यह है अदर्स इसने पहले वोट कर दिया और फिर एजम बाके बैड़ गया वाभी बैलेट पेपर यूं मांग लिया मैंने देवी दिया वह दिया है एग्म में उनके वोट वहां पर दिखेंगे अगर में तो बची क्या करना चाहिए आपके साब से आधर से डवल वोटिंग की है इवोट कर दिया और एजम आके भी वोट किया इवोटिंग पे एसरी वह बैलेट पे तो वाट यू तिंक आजस्ट इना था मैंने क्या करन गिलांए तो आफन송शन से पहलाई मेलम अंतर करेगा है दूसरा वालेंट रहें हां औरिजेक्र दोलों को इस टीन cycle कि मैं daughter असने पेला वाप तैसा थास को फर्स्टिं फरस्त उडाले की आना हो गया एकंसर्ण यह धूसर्या अधिसалась मैंशन क्यों आउंगा उसने क्योंकि पहला वाला चेंज करना आता है मतलब बजाग चल रहा है आपको कभी भी कोई बंदा मन में तो वोट चेंज कर देगा पर ठीक है ऑप्शन तीसरा क्या मेरे एंगल से कहना है अज्यूम कि यह बंदा शाती राद में डबल वोटिंग करना चाहता है और तो मैं तो बहुत कर सकता हूं जब यह अपना जूम क्या कर रहा दर्श कि नहीं नहीं पहला वोट मैंचा नहीं है मैं दूसा करना है तो तेरी प्रॉलम तेरी है मेरी प्रॉलम अलाग है मेरे साब से मैं क्या जूम करूंगा कि क्या करना चाहता है डबल वोट करना चाहता है तो मे प्रोक्सी तक ठीक था यह बोड़ को निहां इसको कंपर मत करो वोट इंग ही यह वोटेड वर्या इस श्टम नवापस श्यांक वोट कर दिया उसका बचलता तुछ अध कि इसरा भी महली ता वाल मेरा मांजिरो रहे हैं सर दो तो चलिसे दुनिया मेरी रहे थाम रिए फिर वगन ए फिर वह थो तक भी फेस घर पे लिटर लिया उसको भेज आला से कुरियर करके ऑनलाइन खोलके कि वोटिंग कि और टिक्र भुके का बैढ़ी आखे एग्याम में कि आप उसको छोड़ दो उसके आंकर सबस्क्राइब कर देगा शोओ फैंड मेरा भी उचारो कर देगा वो तो उसका मत देगा तुम अपना कंपिल आपड़ो कंपिलों से मजाग नी चल रहा है दो दो बार वोट करना तो दो दो बार वोट तो नहीं है यह वाद तो तह हो गई और सेकेंड तो बिल्कुल रॉंग है अब रहा पहला अप्शन पहला वाला या फिर आई विल टेक आज कन्विनियंस कि करो कि मेंबर वोटेड वाइए वोटिंग डू नौट अगें वोट इन जनल मिटिंग और उसा कर किया भी है नौट दे मैंनर इन विच यह कैस्ट वोट और किया भी है तो सेकेंड वोट काउंट नहीं होगा मतलब पहला वोट ही काउंट होगा वह काउंट करो और छोड़ करने के लिए तोई नहीं हो तक क्या बोलने वाला कि दोद्ग क्यूं किये उप्राकि है मैं एक क Gabriei couch करोंगा और मैं पहला कॉर्ण करोंगा तीसरा भी Infrastructure को प्रम या मैं कोई जजमेंट जज नहीं हो कि क्या बोलोंगा कि दोनों में से दोनों नहीं आए कि मैं तरह कांसरा देता हूं I am not I am no one this and I am there to scrutinize the e-voting not a person मैं जज़ उसको नहीं करने बैठा हूं मैं जज़ करने बैठा हूं को वोटिंग को not the person तो मैं क्यों जज़ करते हूं कि उसको डबल वोट करना हूंगा उसको क्या करता उसकी प्रॉब्लम है मुझे एक कांट करना है वह पहला वाला कि इस तब में कहां लिखूंगा प्रॉपर रइस्टर में लिखूंगा असेंड इसेंड वह सफिए है और दीम्ड दीम्ड मतलब जो भी कुछ कांट होगा जिस दिन रजेंडा पास हो जाएगा समझ जाना से उसकी क्या हुआ हुआ है इवोटिंग कंक्लूड हुई है ठीक और हो यहां फिर पोस्ट बैलेट हो दोनों में कॉमन क्या है तरीके का फ़रक है कंसेप्ट इनों में एक है फोल में भी वोट कौन कर रहा है मेंबर्स बता के कर रहे कि बाओक्स पे कर रहे है लो तो अगर मुझे कौन चाहिए होगा एक वह वही करेगा चो अब तक हुआ बस फरक यह रहेगा कि 108 में कैसे स्कूरियांस करेगा इवोटिंग सिस्टम से जहां पर इमेल इमेल या वो सब आता है सिस्टम से नाइन में कैसे होगा फिसिकली बैट के जिए दिखायता में आपको फोटो भी यहां पर हमारा वर्क रोड क्या होगा कि थोड़ा वर्क रोड कि बढ़ेगा क्यों बढ़ेगा क्यों कि अब दुच्छा लोग बैटेंगे लिटरली मतलम आपको पता रहूं बहले हम सी एसो के सुटेनादर होंगे दुनिया के लिए पर वेन भी वर्क हम करते होंगे एक टेबल खाली करके निचे बैड़ गए लि बढ़े लिए लिए उपन किया पहले सब गठा बनाया गठा बनाके पहले चेकिनिग करनी पहले से काुंटिंग की बाद में मालूम पड़ा कि sign नहीं था धर पहले हम कांटिंग करने क्षे पहले क्या करता है फिल्टर जोड़ तब आज़ रखो जो अच्छे वो तरह को फ लिख दिया तुछार्ट 200 लिखो लिखो 251 लिखते गया रहे फिर इसके नाम कब जो बंदा जो बी माम था उसका मुझे एनिशल से क्या मिलेगा हुआ पुरा हिसाब किताब इनके नाम नेशल से आएंगे मेरे पास क्या सच में आदर श्राम को क्या बंदा नेशल में है क्या कि मालूं पड़ा यह कोजी भलते बंदा गयता है वह शादी में वह शादी में उस होटल में सब्सक्राइब करूंगा नेशल के डेटा बेस से वहाँ मुझे आधर श्राम का बंदा उसका बो आई-पी अड्रेस उसका सब्सक्राइब वह आए से नंबर जो होता है डीपी नं है वह नंबर मिलता है वो नंबर से चेक करूंगा मालूम पर एक से 100 नंबर बोले उसके फ से 15 शेर्सट सो यह एक फ्रॉड हुआ उसके से शेर और इसकी साई उसकी साइन मैच नहीं हो रही है फ्रॉड हुआ तो वह इस्वाम करूंगा ऐसा कर आकर आके मिशे फूरा थिए क्या लगेगा ज़्यादा लगेगा वोर्ट में टाइम बहुत कम लगता आ क्यों लगता है जिस सजुदें और प्र प्लायक वर्यक किया और क्या होगा युट कॉन किया होगा ऐलेको कि और ते करें युद्स फिर ट्रकें आपने आप तो बहुत BB क्लिवे कि कुद्टनेंस करने का सबसे क्लेशर तेकनिकल में तक है 9 और 10 नाइन ओर 10 एव नहीं और 10 कि नाइन और 10 में तो और कुरियर से आ रहें तोसे दोनों में थोल्ग बढ़ जाता है य। है एंड मेरा काम क्या लेकर कि टोटल करके य। में यह अर बताना सचोच कितिने वॉट हुए टू टुल ट्रस्ट मी 109 11 0 सोरी दोनों में वोट्स क्या रहेंगे आलमुस्ट सेम वोट वाला प्रोसेस ऑलमस्ट सेम रहे हैं इती आ रूनाबर 20 पढाम नहीं वाला इस वाल अल अबॉट रूनाबर 20 घृड़ पेच पढाय में आपको भाए यह रूलनाबर 21 यह रूनामर 22 ड्रस्थ मी सब कुछ यह है एक से रूनाय दिन का वो अगता है तीस दिन का विए धानक ना है एग्यम में किता टीम टाइम मिलता है तीन दिन का एक बार देखा देता आपको एक्जाम्पल के साथ इफ आ उपन दिस चलो इफ आ शो यू इवो टिंग एग्यम अगर मैं आपको ऐसे ओपन करके दिखाता हूं कि देखो यह उपन किया मैंने एग्यम कब किया है कि 29 तारीक की और उपन कब है इवोटिंग अब शेडियूल चब्विस से अटाइस अठेस से अटेस व कव पाच बजे अग्यम से एक दिन पहले बड़ ओटिंग उपन किते दिन के लिए है चब्विस सथाइस अटाइस अब लगे हाथ आज जस्ट टाइब यहर इवोटिंग पोस्टल बैलेट हाजी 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 प्लीज दिस इवोटिंग किसका है यह पोस्टल बैलट का है कितना ही में विविदिक शुरू कब हो रही है कि जून फॉर्टीन को खतम को रही है जुलाई थर्टीन को किते दिन इतना ही धान रकना है आपको क्या बोला मैंने एजियम की वोटिंग और अच्छे समझाता हूं अगर section 108 की वोटिंग है और 110 वाली वोटिंग है 108 वाली वोटिंग में पिरे कितना दिन का होता है वन वन फिरो वाले में बस एक ही डिफरेंस एट प्रस्ट मी एल रिपीट मैं एक्जम्पल यह किसका है कि जी इंटरेंटमेंट का पोस्टल बैलेट का नोटिस है तो क्या टाइम क्या टाइम मिला वोटिंग करने के लिए तीस दिन मिलें दामने देख रहे आपको अचा आपको एक चीछ लग रही है कि एक चीछ से अब कर भरोसा नहीं हो रहा है तो वन बोर एक्जम्पल देखते हैं आज हो गया क्या और कौन देखते हैं जी एन एक्सल देखते चलो अभी देखा था जी एने का बढ़िए अग वोटिंग है अरे यह कुछ दिया है नहीं है यह रहा नहीं है यह रहा नहीं है इमेल कब आया है जुलाई को 26 जुलाई को वोट शारू होगा कब तो पूट करना है एक्जैक्टी थर्टी डेस और देखना है तो चलो को वो प्रसेस इवोटिंग का 16 डिसंबर को खतम को हो रहा है चाओदा जैन्वरी को समझ बहा रहा है तीज दिन क्योंकि किसका नुटिस है पोस्टल बैलेड बोला तो तीज दिन सेक्शन 108 बोला तो बाकी कसम से बोल रहा हूं सब कुछ कॉपी पेस्ट इतना क्लियर बोल रहा हूं क्या बता हूं को मैं वित इक्सांब दिखा के बता रहा हूं सुटिनाजर वही होगा जो पहले था वही काम करेंगे सब कुछ वही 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 पेपर वही दो पेपर वैसे ही नोटिस सब कुछ वैसे ही जब कुछ कॉपी पेस्ट सिवाए कि सेक्शन इतना आसान है 108 110 तो रूल नंबर भी 20 दो रूल आगे 22 तीन दिन तीस दिन कितना clear or flat answer था समझ में आगया तो अच्छी बात है वह इसी यह बात है वह इतना आसान है 111 circulation of members resolution very important circulation of members resolution क्या मतलब होता है circulation of members resolution any guess अच्छी यह पास के सब्सक्राइब करना और कुछ जल्दी पताई यह पोस्टर बालेट वोटिंग आफ्टर था एग्यम और बिफोर देजियम पहले बात तो पोस्टर पेड़ेट एग्यम का संबंधी नहीं पोस्टर पेड़ेट का मतलब होता है घर से बैटे बैटे वो कि मेंबर चाए तो को एजनडा सर्का सकता है में बाता में पैसे यह ताहता है कि सरे अजनडा क्या हो एग्यम में डिसकर सो यह दो पर दो पर तो section 100 member चाहता था तो में में क्या बोलाई थी इजियंग बोलाई थी इजन तब जब जनवरी भरवरी मेना था अगर मानलो September मैंने में पता है कि AGM होने वाली है और आपको पता कि को एजन्डा डिसक्स होना चाहिए आपकी इच्छा है और आपने किसको पर जाट यहां से और आपको प्राइब में बोला कि मुझे करवाना है जाए और ऑपजेंग कर वाना है और हम करने वाले और हो सकता है तो मेरा अजन्डा उसके बास नहीं है तो एक आर्स किम टू इंस येस बट मैं कौन होना चाहिए उसके लिए यह नहीं मेंबर उपह से कौन सा मेंबर पिद्दूसा की बड़ा वाला बड़ा वाला माथा कौन सा वाला वही वाला क्यों जाता है कि क्या किया जाए मीटिंग में डिसक्सक्राइब और रहों कब बतावा मैं इसको मेरे पास मीटिंग के सिक्स वीक्स पहले कि मेरा समानना है कि नोटिस कब जाता है मीटिंग कहां ट्वेंटीवन डेस पहले और उसके बारा जंडा और मेरा तेरवा जंडा सब मिला के एक साथ भेज देंगे तो इफाए टेल इम बिफोर फुर्टिव डेस तो यह मेरा अजंडा इंसर्ट हो जाएगा यह वाला और अगर मेरे को लगता है कि मैं भूल गया टाइम निगल गया है तो मुझे कम से बताना है तूवीक्स पहले तूवीक्स पहले चौदा दिन पहले बश्च चौदा दिन पहले क्यों बोल रहा है विए कि ट्विटी में सब्सक्राइब तो नोडिस चला गया है अब इस पर कैच है क्या है कि इस टेल इम किते दिन पहले है फोर्टीन डेस पहले हाव ही विल टेल टूटे शेरोल्ड़ ड़स कि अधुडिसमेंट बिफोर सेवन देस सुनना अच्छी सिवेरी बात को इफाइट एल भव्य कॉन हमारे कानी में भी सी एसे किसी कंपनी का मैं में में बताया भव्य को फुर्टी डेस पहले दो ऑप्शन होंगे आई विल टेलिम फिटी डेस पहले तो भव्य क्या करेगा कि नुटिसमें मेरा अच्छन गुसाएगा साथ में बेज देगा मुझे कोई खर्चा देने के दुरौत बट इफाइट टेलिम थर्टी वन देस पहले क्या यह पॉसिबल है कि कम नुटिस भेज चुकी होंगी पॉसिबल है इफाइट टेलिम ट्वेंटिन डेस पहले करेगा पसंद हो या ना हो प्रोवाइडिट मैं कौन होना चाहिए बड़ा आदमी बड़ा आदमी मतलग सेक्शन नंबर हंड्रेड वाला 110 मेरे पास वोटिंग मजाक मत करना मेरे साथ मैंने बोला है मिटिंग होनी चाहिए अजिंडा में डानला है मैं बोल रहा हूं मैं मत बाद करें यह आपको मालूम ही है बट मैं आया 42 एस मैं आया 14 से 42 की बीच में 14 से कि तीन ओप्शन हो सकते हैं आई विल कम बिफोर इसमें कुछ नहीं करेंगा चुपचाप सी बुलाएगा और सब कुछ लेलेगा इसमें थोरा नाटक करेंगा सार इको टाइम होता आरेका आपसे काम करना पड़ेगा नोडिश तो गई मेरा अलटक से पीछे वह तुट्रों स्ट्रेटाइब आप चोट्य हुआ है अर यह पासे प्लिक से बैस से बैस एडल who said you to send notice through courier who sent to send notice through all this thing email कर email कर कुछ भी कर जो करना कर साथ दिन साथ दिन पहले भेज किसके पास मेंबर के बास बासमें आगे आपको आए चलिया को इसा ट्रिपल वन लुटिस बाइ सर्कुलेशन है ना देखो एक बार आगा तो आपको सब्सक्राइब बताना इसा बाते बता दिए मैंने आपको कॉस्ट आपकरे खर्चार्चा कंपनी भरेगी वर्मन टुवर्मन टुवर ने पहली कर लिया या तो का गुवर्मन टू प्रेसिदेंट गवर्न नर 113 कॉर्परेशन वह हो गया 114 और ऐसार वाट में एंसा कौन सा है यह वाला वर्टिस ओवार कि जब कंपनी कि पास करती है कितने में जितने लोगों ने वोट किसमें किया है फेवर में वह कितना चा हैंगे आप लोग है पेवर वाले वोट एकसीड अगेंस्ट वाले वोट खतम और है अफंवा ईत ऑई मनिशल को तो तो मिटिंग के lira हंटी मीटिंग एगंटे के अंदर हो यह जजदी है बाकि में के लिए मुइड बों नahliga को टिंग ठाम हो जाता है एक ग्हंटे में प्रैक्टिक यो अधी भूसले चलिए ऐसार में क्या करना आपको सेम सब कुछ बस फरक क्या है जितने वोट फिस में आए फेवर में थी टाइम शुट भी अगेंज दो बस मुझा इसका क्वेश्चंग ऐसे सौल कर सकते हैं अगर केस्टरी आई एक क्वेश्चंग ऐसा आया एक कंपनी में कितने लोग है ट आये है ठोटर कितने लोग है ऑसव आई कितने हैं फिफटी इ göst cameras hogy है मीटिंग में यस बोला है है कि तक जीव ओंभ उटेय्ट कईूल से य्चानें का współहां नहीं और caucus रटी मीप पता की आ नहीं था क्या सपावर कई और किया वहीं अ किस आप का किया तो क्ष्ट करा ढरता है तो ओट गरने का है ते नट वोक तो आठ लोग ने वोटी नहीं किया फिर इन्वेलिड वोट कुछ लोग ने क्या किया येस भी टिक किया लो भी टिक किया तो वो क्या हो गया वोट ऐसी भी भूलो गया हमारे पास तो वो हो गया साथ साथ नहीं पाच और नो बोला है नौ लोगों ने 288, 36 41, 50 बराबर हो गया बरेकाफ 50 लोग बैठे थे ये चार अलगल केडिगरीज है और 50 लोगों में से कितों ने हां बोला है 28 लोगों ने हां बोला है SR pass हो रहा है अजेंडा में क्या इस अजेंडा में SR pass हुआ है कि नहीं हुआ है some member objected that कि 50 लोगों से सिर्फ 28 लोगों ने हां बोला है ऐसा कुछ लोगों ने objection दिया है क्या SR हुआ है pass कि नहीं हुआ है pass अथरव SR pass हुआ है नहीं हुआ है बच्चास में अठेस ने हां रहा तुभी फिर भी आपका नम क्या है फिर से बूल गया मैं विदी हां हुआ है क्यों क्या देखना आपको सिर्फ दो चीज देखनी कौंसे कौंसे दो चीज देखनी है यस और नो बाकि सब टाइम पास में आएंगे कुस्टन घुमाएंगे मैं तो कुछ यादा कुछ कर भी निरा हूं एक्जाम वाले तो और आग लगाते है सब मेंबर अब्जेक्टेट समेंबर तो अप्ल अप्लाइट वे लिए तो लिए तो देंगे पास हुआ है तो लिखते हो लोग एक्जाम में लंबा करने लेक्र कोस्टन का लैंथ पेपर लंबा हो जाता है दम होता है कुछ भी लेंध बड़ी हो जाती है बंद वसे डर जाता है आप देखा जितना फेपर दियाँ को सको बताओंगा पेपर यह पर जय अजिल का है किते बनने का है चार चेवी का के लिए चारी का है 1234 चार टोटल नंबर पेपेश चार यह यह पर कम भी लोग आए जारा तो एसा है टी टाइमस ता पेपर के लेट वसी है अंदर में केस्टडी इतना लंबा कॉस्टन देखो को डीव यह बाट रहे हैं लिमिटेड कंपणी अनुट्र कंपणी यह दिव्या आपको पर दिवर की पॉइंट साथ ने डीवर सेट्ट्री तीन रूल से उस पर एक रू उसी कंपणी भी प्राइविट लिमिटेड है उस पर को डिफॉर्ट नहीं किया है और लिख दो हो गया कॉस्टन नंबा है एंसर चुटा साइए तो ऐसे क्या आता है यह तो कि आपका पेपर कपका था यह था 2022 का था स्वारी जुन 222 का था 23 का का से मिलेगा डाला ही नहीं आपको यह भी पेपर अगें यह डिसम्बर का पर है चार पिचका वेपर है यह यह वाला और फिर से कंपर देखेंगे तो बारा पिचका है यह ना सेम फॉर इस बीच पर होगा थोड़ा सा लंबा होता है लेकिन कंपलों को बीट नहीं करता है तुम्हारा नुम्रिकल पर बीट नहीं करता है चोड़ो यह आपका एंसर का तरीका तो 114 हो गया चलो 115 प्रफाइब बड़न फाइफ प्रफाइफ प्रफेशल नोटिस वर स्पेशल नोटिस अभी पता है मैं आपको यह वाला चौदा दिन साथ दिन 111 का बड़ा भाई यह वान फाइव लिटर ब बहुत भाव वाली कहानी मैंने चाहा कि कोई अजंडा भाव अग्यमे लेना चाहिए अगर मैंने भीजा फुरेश पहले तो वन फाइब नहीं आएगा बन मैंने वेजा बीस दिन पहले तो भाव वह क्या बूलेगा अश्य नोटिस तो गई भाव एक और भेज बीज बीज पड़ता है बहुत एक और तुटिन बेजाना अब मेरा वाला क्या बेज स्पेशल नोटीज बेज विज दीस दिन पहले वाली बसका कैसे बेजू बढ़ा बता हूं गांगा ओके सर साथ दिन बेज तुकिसको बताएंगा को मेंबर को कैसे बता हूं बता तो दिया मैंने पेपर में फोगे फाइफ स्पेशल नोटिस जब लोगों को लगता है किसे स्पेशल नोटीस मतलब दो तीन जगव पे होती है यह यह ट्रिपल वन में होती है वन सेक्शन वर फोटी में अब तुना को वन सिक्ष्ट भी करता है कि अपला करता है वल्वन अब देता है और डिरेक्टर बनने की किया देता है आपकेशन देता है वह एनिवन वांटो दू डचंप उसके लिए section है तो वहाँ पर लगता है special lotus वाला बाकी लोग जो पढ़ेंगे वो बात में सिखा दूँगा मुंको मैं ठीके ना anyways यह हो गया फिर 116 बहुत ही घटिया सा section है 116 क्या होता है अगर AGM हुई है 20 अगस्ट को उस दिन AGM क्या हो गई अगले वीक 27 अगस्ट को और अजेंडा कब पास हुआ है 27 को तो अजेंडा पास कब से बना जाएगा 20 से की 27 से क्योंकि AGM तो 20 की थी AGM हो रही कब है 27 को पास कब हुआ 27 को इसका इफेक कब से होगा 27 से की 20 से तो answer is 27 से you can't have a back date effect क्या बोला law में इस वी ट्रीटेड एथ पास्ट आन देट इन वीच इट वास इन फैक पास्ट जिस दिन उसकी मिटिंग होई है जिस दिन उसका सच में क्या हुआ है वोटिंग हुआ है वही दिन को काउंट किया जाता है ठीक है ना 117 भी छोड़ तो आ सब्सक्राइब एक ही फॉर्म बताता है मैं को बहुत पहले एंगी फोटीन वनवन से एंगी फूरिंगे जो ओरीजिन है वो कौन से सेक्षन है 117 जबन देवन से पढ़ते आ रहे ना जब से कि कुछ भी हो तो एसर पास के तो क्या फॉल बरो एंगी 14 वो मैं बोलता कहां से है यहां से बोलता हूं 117 दोलता है की आपको जब जब क्या परते हो अच् करते हो मटरे के sudah honesty के इसको अब मटरे ख़र हो मटरे कर रहे हो तो a सब्सक्राइल एंग टी फोर्टीन है एंग लास सेक्षिन एक और इसका नाम में मिनिट्स यह भी बहुत इजी है मतलब रिविजन बैच की लेवल पे मिनिट्स सेक्षिन नमर वन वन एट क्या बताता ही है जो मिटिंग में जब भी डिसकस हुआ है और सिर्फ इसका नहीं मैं विजशन को कोई मीटिंग हो जनरल मीटिंग हो बोड मीटिंग हो कमैटी मीटीं और प्रिफिरिंशन मीटिंग हो डर्य गेर अगर आपने कोई भी ट्याइप के लिया उसका मिनेट बनना तो हैं कि बली हम कुई से चैटेर पकड़ रहे हैं जनर मिटिन डेक्षम मयला यह फिक्स है यह फिक्स है भाली को टॉपिक अपने पड़ा नहीं होंगा पर लौने पहले ठोश दिया समें सेक्टन नुमर बन में सब्सक्शन वन में कि कोई भी टाइप की मिटिंग कंपनी में हो रही हो उसका क्या बनेगा मिनेट्स बनेगा इवन यू कॉल दे मिटिंग भी मिल दिपॉसिटर्स मिनिट्स बनाओ के कि इन करेंट फेर में समरी में में समरी में शॉट में लागे मिन आको देखना किसी को भी ऐसी मिनिट्स-ओफ एझीम एक्षुल का मिनिट्स आगे देखो इस सब पब्ली डोमेन पर आता है सब कुछ छुपा हो नहीं रहता आज कल एक्षुल की मिनिट्स आ गई क्या से आया मैं इस ऑफ देटिन अग्षुल आप देख लो आप डेट क्या है एजम की तेईस जून की मिनिट्स कब बने पहले वो देख लेए देख लेटेज जून को मिनिट्स कब मिटिंग कब कि थी कि तेईस जून की मिनिट्स कब बने सबस्कों 30 दिन बोलाएं अभी दिमाग लगाओ ना बोला 30 दिन है यह दरता है के चार दिन बाद प्रैक्टिकल हम क्या करते हैं कि शेंदिय बना लेते बहिए सुबक क्या हुआ तो शाम तक बना लो मिनिट्स अभी मिटिंग करने के ब शुक्त बना लो इसलिक मैं बोलता आपको आज ख्लास होई है घर जाकर यह चैप्टर पूरा रिवैस कर लो बैस्ट होता है कर तो चार दिन बाद भी सकते हो माना कोई नहीं कर रहा है बढ़ आप भी समझदार हो आज कर देखो एक बार आप मज़ाएगा और एक बार बाक है यह सेम डे कर लोगई कौन कौन पेजिट था नीवेता डितिन परआंचपेश संजी मैंता यह डरेक्टर लोग है कौन-कौन-कौन-कौन-कौन- इव कौन-कौन-क और इस कंपनी का सी यह कि यह से विलमस सिर्फ बिल्यम् सम्छी इस सब लोगे乾 और कौन आया है इस वstat क् पिर ऐसा हुआ किते में बराइं मीटिंग में 238 लोग आए अच्छा यहाद है 112 के साब से आटिकल लॉब वन टू किसा आप से कौन चेर्में बन गया नितीन परांच पर कि आटिकल लिखा हुआ है कि जो कंपनी का चैर्में लोगा वही अच्छी में बन गया ठीक है भाई साब फिर सबसे पहले क्या किया गया ऐसा किया वहाई वह लिखा हुआ है फिर धाई बजे शारप क्या हुआ चेर्में खड़ा हुआ उसे क्या किया 18 गाड़ा हुआ लुद करेंद की अगया वाला यह अना क्या यह श्रभली कोल टॉटा जिइव संहर गई उग्धें inclusEM इसली यह यह एलग्या मै inadequate नॡिया इसली मेरे भली भल दिया लहन aircraft लेकिन सारे इंस्ट्रक्शन कोन देगा ओके लेट्स टार्ट ओके वाइंड अप चैर्मन इंफॉर्म्ड की बिकॉस कोविड आया था इसलिए मीटिंग कैसे ले रहे हैं इलेट्राणिक मींट से ले रहे हैं क्यों फिसिकल नीली आम ने एक ब्रीफ दे दिया चैर्मन ने है ना अभी उस्ते क्या क्या बोला होगा एक्चुली वह सब गायब करना पड़ा था क्या कैसे बोलेंगे अब हो सकता है चैर्मन बहुत बड़े कंपनी का है बट जरूरी उ और वह आप दे दिये पिर चैर्मन इंफिर्म डैट कंपनी उस्तेकन और स्टेप टू यह वह चैर्मन इंफार्मन मेंबल्ट कंपनी ने ऑप्शन दिया किसका लाइफ वेविनार का जो मीटिक में आ सकते हैं पर चैर्मन ने एक एक लबंदे का नाम लिया इंडिरूस किया कलपना मोरारिया को आशु श्यश को ऑपी भठ को देवाच सब को इंडिडूस किया ठीक है यह सब हो गया फिचर में इंडिडूस एन वेलकम नए डिरेक्टर जिसका वेलकम हो वेलकम किया ऐसे मतलब पूरे बैक्डराउंट देते गये यह वह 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 सब पताते गया पूरी कहानी बता रहे है इंशॉट किते प्रॉक्सिया हमारे पास आखे प्रॉक्षी हो गाई निश्माटी फ्रॉक्षी हो गाई निए चेर्मन इंवर्ड ओए अग्म वस कन्टेट द्रू अडिवेज्विजिल मिल्स अग्डट प्रॉक्षी अप्लीकेशन नहीं है तो इनने बोला कि सब्साइब कंपणिया थी उन्होंने क्या बेजा अपने अपने इसे बात है इन्होंने किसको पॉइंट किया हुब यह कौन है कौन है सुपरमन यह मुंभाई सी बिलाग करते काफी बड़े सब्सक्राइब कर दो कौन बात कर रहा होगा बात होती है वह लिखना नहीं पड़ता है वह सब बहुत लेंदी हो जाता है इसा करते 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 फिर चैर्मेन ने बिजनस लिया लिखेस्ट किया 24 देको रिखेस्ट्थ देव बाच पर देखो टो घ्रीफ करने करें कि इसको बोला देव बाच पर हूए बाच दीया थ्री थ्री त्री तों गो अगों दो फूर फाइवत शीक्स सेवन ऐसे करते हैं सब एजेंडा पड़े अजेंडा फूरे पड़े सब अपने अपने असाब से वोट किया सब ने अपना अपना बता आए आप सब हो गया अब आते में टॉपिक पर इस बता दिया फिर कुछ कमेंट् में सब लिखा है आप बहुत सारी बाते है फिर चेर में ने बताए कि हम प्लास्टिक यूज कम करने करें कि इसको बहुत टाइम चल जाएगा ऐसे बहुत सारी बाते बताई और आखरी लेन किया थी है रिजल्स हो गया मिनिट्स बनाए और अज मिटिंग को खतम कर दिया गया तेक्व आपि लिखा न अखरी में 53 नंबर चेर मैं थैंक्ट और डारेक्टर एवरीवन अनमीटिंग वस कंक्लूड़ेड एट 6.45 पीम स्टाट कभ वहा था मिटिंग हो अच्छाइब को शाट हो यह ना एंक रूट जाला इक दूट इन चला विए आगे में कि बहुत तरह कंटेंट ना जो मैंने स्किप किये की बहुत लोग बात इक है आप बात मिटिंग इसक्र नोग करते यह सब चलाव पॉइंट जिसके से मिटिंग चली पॉलिंग में इसक्र रिश्टर तुमसल्व उस्पीकर है और यह सब्सक्राइब टीफ लोग ऑन वर बोलें गे एक में बंदा अगर फाइम मुद को लेका ऑर बोलने बाते बारा मिन बारा बोले बोले बुस्या नहीं है वह बोलेगा तो तो दो तो न लोग नाउ let's move to the next agenda वह बंद को मे लेकिन होता है इसलिए उसको आवज ही नहीं होती है तो इसलिए उसको आवजी नहीं होती है कुछ भी हो सकता है आवाज आती नहीं है फिर बंदा बीच में उसका नमब दो सब्सक्राइब करेंगे में इंक्लूडिंग मिनिट्स सबसब डालेंगे देखो आपको ईजी लगेगा अब क्या का था पहले पेच पे कौन रेटर प्रेजेंट थे कौन लोग प्रेजेंट सब का नाम दिया में तीन बाते नहीं निची कौन तीन बाते एर्रेलेवेंट इंडियल दूसरा कोई भी डेट्रीमेंटल ऐसा कोई बात जो कि किसी के बोलने से अब जिसे इतने 24 लोगों में से पका-पका कुछ लोगों ने क्या बोला होगा कुछ इस निगेटिव वर्स यूस कि होंगे कि सर्वियां मेंबर फॉम निगेटिव बख्की यह से नहीं बोल रहा हूं मैं मेरा बोलना इसा कोई बना बोलोगा मैं आपके कंपनी में छे साल से बैठा हूं and you are not still paying dividend from past six years what we expect from you should we continue with the company और शो भी लिए लोग गाली वाली बख्की अब शब्द कहे विस्तों भी तो दिखना नहीं है तो इसे बाते बुदानक नहीं है फिर मिनिट्स प्रॉपर बनाएंगे एंट्री करेंगे और इसा बता है लूज लीफ में लूज ली समझते हो यह सब में प्रॉपर पेज नंबर होगा पूरे चीजों का प्रॉपर ली जीए ना पलिख नंबर होगा डेच होगा सब कुछ होगा कि सब पीडिão फेसले gusta जिए एंड का बेद हर पेस्ध क्या लगता है इंश generating और लास्टव क्या लगता है साइप है यह आपको क्या से दिखने हं रहे अगर मैं यह दिखा हो यह भी नहीं दिख नहीं और यह यह शायद हो सकता है यह भी स्कैंडी है अच्छलों के बाद सब बदल गया है और दुस्री प्रॉब्लम है वह प्रिंटाइब रहेंगी कंपनी के यह तो मैं जो गूगल पर दिखाता हूं कि पब्ली डॉमेन पर है मैं बहुत कम दिखाता हूं जो की सेंसिटिव है तो मेरे बास से लिकिन वह मिनिट्स जब तक कि पब्ली डॉमेन पर नहीं है लंबा लंबा ता यह बड़ा संब कहां पर होगा लाश्च पे और हर पीच पे छोड़ा सा आपकर जो भी होगा इनिश्यल बोलते सको बलो कुछ देखाँ आपने ऐसे कुछ कर देता है जो भी है आप अपने इनिशल बना लू आपको तो भी विल लेवल नहीं है बढ़ ज से करते है वह बंदा से करी रहा है तो दो दिन तो कोई काम कर रहा है तो एक एक क्या करना पो इनिश्यल लाश्ट प्रिका करना नहीं है साइड है ठीक है बस इतना काफी है है डन ठीक है न तो 119 1120 वगर कुस्तानी 121 सुन लो बताया था मैंने कौन सा रिपोर्ट आवेजियम एंगे 15 और 122 क्या है एक ही सेक्षिन है इंपोर्टेंट सा ओपीजी वर्ड़ोपीजी सेक्षिन क्या है जितना मैंने पढ़ा है किसके लिए यह सब नहीं एवरी कंपनी एक्सेप्ट कि कि ओपीजी में एजम हो रही ने एजियम हो रही तो नोटेस सब सेक्षिन हो गया होंगे आपको 101 अचा हंडेर तक में लिख लिए आता 101 नोटिस 102 एक्षिंट में 103 को रम 104 चेर्में 105 प्रोक्सी 106 रिस्रिक्शन वोटिंग राइट 107 शौफंड 108 एवोटिंग 9 पोल 10 बैलेट 11 स्पेशल नोटिस शर्कूलेशन वाला 12 13 गोवर्नर प् इसलेंट 12 13 कॉर्परेशन 14 ओर एसर 15 स्पेशल नोटिस साथ दिन 14 दिन 16 एजन्ट मीटिंग अजेंडा कब पास होता है सत्रावा एंगीटी 14 जब जब एसर पास होगा एंगी 14 आठ्रावा मिनिट्स 19 उसके एविदेंस बनेंगे 20 उसके मिनिट्स की रिकॉर्ड बने जाएंगे 21 रिपोर्ट ऑवेजियम फाइल टूबी आउसी 30 दिंग अंदर कॉण से कंपनी सिर्फ लिश्टर कंपनी बागे सब को नही एक वाला 118 मतलब मिनिट्स मतलब ओपी सी में इक एंबर होता है वो जन्रमीड लेता नहीं है मान लिया एजम लिता नहीं मान लिया लेकिन अजिना तो पास करता होगा अकेला मेंबर है आए वांट पर्चेस बिल्डिंग नियर कोर्यगाव पार्क रिस अप्रूब पास्ट कुदी पास कर दिया काम कर लिख ले लिख ले मतलब क्या बना ले मिनिट्स बना ले तरको 101 लगनी रहा तेरा ऐसा रही नहीं थ्री टाइमस आप दे फेवर यूर थ्री टाइमस बोट इन फेवर आप यूर अगेंस्ट ऐसे हो गया मतलब कुदी फेवर में करो तो यह सब करना नहीं आपने तो यह सब बाते आपको धानक्तियों चलनी है कि यूनिट तो अंडरस्टेंड इस एक्जाम्बल्स जो आपको मैंने बताया ठीकर ना है लू है हब बूल की अजी तो क्या बातकरता मैं की व पीसी में 10112 कोई कोर्म नहीं कोई प्रॉक्सी नहीं कुछ नहीं है टो इसक्ष्ष्टीं 118 वाला वह अपने मिनित्स पर बना लेंगे अगर अगर इक विसे ने क्या बना लिया मिनित्स बना लिया राइटिंग में उनका कम्प्लैंस आ हो गया बाद उन्होंने सिंपल भाषा में 96 से लेके 121 पूरे सेक्शन फॉलोग कर लिए ऐसा माना जाता है किसके तरफ से ओपी सी तो हो कि वह एक बार अगर आप पूरा देखेंगे 88 से लेकर 122 तो आपको सारे सिक्शन याद हो चुके रहेंगे 88 से हमें शुरू किया तो र कर ले ढंक से यह नोट 25 पेषके नोट से अलमोस्ट तो यह ना पूरे कवर करवाए उसके अलावा तो रेगलो नोट प्ड़ह लिए यह कर लिया के च्छरी भी कर ली मेरे बुक सोंगे आपके वास जो के सुरुक है उसकी दूरु अगर आपको के सुल कर लो सारे वाले यह chapter खतम कर लो if you can do that trust me यह chapter बहुत बढ़ा वाला बंच आपका फाइदा हो जाएगा क्योंकि पार्ड भी आपका 40 माक्का आता है old वालों का 40 माक्क में 20 माक्का इसको अगर आप रिवास करते हैं तो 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 यह chapter बाजी हो जाता है एक ओक्टबर की दिन इस डिसमबर वह बुक्स आपको पास केश्टरी वह भूंगी वह बुक्स आप सारे कोस्टन्स चाप्टर के कौन से वाले जनरल मिटिंग वाले चैप्टर सब्सक्राइब कर दो कमेंट आफ्टर दिस वीडियो कैसा लगा सेशन आपको तीक ना सेशन के सेशन के बाद कमें सेक्शन करने सब्सक्राइब और इसको भी सबको रिक्वेस्ट अपना मोबाइल खोलकर वीडियो को लाइक जरू कर देंगे सब्सक्राइब चलो बाबाई बाबाई टिक क्यर